आप सभी भक्तों का हार्दिक स्वागत है हमारे इस Janmashtami विशेषांक कार्यक्रम में। आज Janmashtami की संध्या के अवसर पर श्रीमद् भागवतम के दसवें स्कंद के पहले तीन अध्यायों पर, जहां भगवान श्री कृष्ण के जन्म का विस्तार से विवरण आता है, तो मन में भावना हुई कि आज इसकी कथा का आयोजन किया जाए और आप सभी भक्तों ने आकर बड़ा अनुग्रहित किया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कक्षा का आरंभ हम एक छोटे से भजन और कीर्तन से करेंगे। ये कीर्तन हम कुछ आठ दस मिनट तक के लिए करेंगे। इसके बोल हैं, जय राधा माधव जय कुंज बिहारी, जय गोपी जन वल्लभ जय गिरिवरधारी, यशोदानंदन ब्रज जन रंजन यमुना तीर वनचारी, जय कुंज बिहारी। जय राधा माधव जय कुंज बिहारी, जय राधा माधव जय कुंज बिहारी, जय गोपी जन वल्लभ, जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवरधारी, जय राधा माधव जय कुंज बिहारी, जय राधा माधव जय कुंज बिहारी, जय गोपी जन वल्लभ, जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवरधारी, जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। यशोदानंदन ब्रिज जन रंजन, यशोदानंदन ब्रिज जन रंजन, यशोदानंदन ब्रिज जन रंजन, यशोदानंदन ब्रिज जन रंजन, यमुना तीरवनचारी, जय कुंज बिहारी। यमुना तीर वनचारी जय कुंज बिहारी। जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। जय राधा माधव जय कुंज बिहारी। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम राम हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे। हरे रामो हरे रामो राम रामो हरे हरे।
हरिनाम संकीर्तन की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, Janmashtami महामहोत्सव की जय। नमा ओम विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते इंद्रद्युम्न स्वामिनिति नामने नमः प्रभुपाद प्रियदासाय जगन्नाथ त्रिनंदमूर्तये भक्त सुखाय कृष्ण कीर्तनेन नरसिंहेण रक्षिताय नमः। नमा ओम विष्णुपदाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतरणे। आज की ये कथा का आरंभ हम कुछ प्रार्थनाओं के साथ करेंगे। ये श्रीमद् भागवतम से पहले प्रभुपाद जी इन प्रार्थनाओं को किया करते थे और ये प्रार्थनाएँ एक बार हम भी दोहराएँगे, आप सब भी दोहरा सकते हैं, आपके स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही होंगी। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयम् उदीरयेत्। नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवति उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। कृष्णाय वासुदेवाय देवकीनंदनाय च नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। इसी के साथ हम आज की इस कथा का शुभारंभ करते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले भी बताया आपको कि Janmashtami का आज संध्या है, कल Janmashtami का उत्सव पूरे विश्व में, पूरे भारतवर्ष में धूमधाम के साथ मनाया जाएगा। और आज की संध्या पर हमने ये मन बनाया कि भगवान श्री कृष्ण के जन्म की जो कथा श्रीमद् भागवतम में आती है उस पर हम एक कक्षा करते हैं, उसमें जानते हैं कि श्रीमद् भागवतम में क्या कहा गया है। तो श्रीमद् भागवतम के जो दसवां स्कंद है उसके जो पहले तीन अध्याय हैं उनमें भगवान श्री कृष्ण की ये जन्म की कथा आती है। और इन्हीं तीनों अध्यायों पर आज हम इस कक्षा को आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो दसवां स्कंद के पहले ही अध्याय से भगवान श्री कृष्ण के बारे में शुकदेव गोस्वामी अब परीक्षित महाराज को भगवान श्री कृष्ण के बारे में वर्णन करते हैं। तो ऐसा वर्णन वो करना क्यों आरंभ करते हैं, उसकी भूमिका के लिए हमें ये जानना पड़ेगा कि नौवें अध्याय में शुकदेव गोस्वामी वास्तव में परीक्षित महाराज को क्या बताते हैं। तो नवे अध्याय में, नवे स्कंद में श्रीमद् भागवत के शुकदेव गोस्वामी ने वास्तव में परीक्षित महाराज को सूर्यवंश और चंद्रवंश में जो उनकी जो कुल थे, राजाओं के जो कुल थे, उनके बारे में विशद वर्णन परीक्षित महाराज को उन्होंने नवे स्कंद में भागवतम के वह किया था। और जब नवा स्कंद समाप्त होने वाला होता है तो ऐसा था कि नवे स्कंद के जो पहले तेरह अध्याय थे, उसमें सूर्य वंश का वर्णन किया गया और अंतिम जो चौदह अध्याय थे, उसमें चंद्रवंश का अध्ययन चंद्रवंश का वर्णन पर शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को करते हैं। तो वो वर्णन समाप्त नहीं होता है। अब वे वहाँ पर संक्षेप में शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को बड़ा ही संक्षेप में भगवान श्री कृष्ण के बारे में बताते हैं। बड़ा संक्षेप में पूरी कृष्ण लीला वो कुछ ही शब्दों में, कुछ ही श्लोकों में, कुछ दो श्लोकों में वे पूरी कृष्ण लीला का वर्णन उनको कर देते हैं। तो वास्तव में शुकदेव गोस्वामी स्वयं ही भगवान श्री कृष्ण की इस लीला का वर्णन करने के लिए उत्सुक थे। लेकिन वो ये जानना चाहते थे कि वास्तव में परीक्षित महाराज उस लीला को सुनने के लिए कितने उत्सुक हैं, कितने आतुर हैं। और इसलिए उनको परखने के लिए वो बड़ा संक्षेप में भगवान श्री कृष्ण की लीला का कुछ केवल दो ही शब्दों में, दो ही श्लोकों में उनका वर्णन कर देते हैं। लेकिन पूरी भागवतम पहले स्कंद से लेके अंतिम स्कंद तक जो बोली गई है, उसमें शुकदेव गोस्वामी ने आरंभ से ही परीक्षित महाराज को इस बात की कई बार उन्होंने वहाँ वर्णन किया कि कैसे भगवान श्री कृष्ण की लीला जो है वो बहुत महत्व की है। भगवान श्री कृष्ण की लीला का गुणगान उन्होंने कई बार किया। तो ऐसा गुणगान करना, ऐसा महत्व श्री कृष्ण लीला का परीक्षित महाराज के बार बार सामने बार बार करने से परीक्षित महाराज की उत्सुकता जो थी वो काफ़ी बढ़ गई। तो जब शुकदेव गोस्वामी ने केवल दो ही श्लोकों में पूरी की पूरी कृष्ण लीला को समाप्त कर दिया तो परीक्षित महाराज बड़े उत्सुक हो गए और जैसे ही दसा, दसवां स्कंद जो है वो आरंभ होता है तो वहीं परीक्षित महाराज शुकदेव गोस्वामी से भगवान श्री कृष्ण की लीला का विश, विशद वर्णन डिटेल में एक एक्सप्लेनेशन डिटेल में उनका वर्णन करने के लिए उनसे आग्रह करते हैं। तो इससे पहले कि हम पहले ये तीन अध्यायों के बारे में डिटेल में समझें, आपको यहाँ थोड़ा सा दसम स्कंद के बारे में, उसकी महत्ता के बारे में उसके महात्मा के बारे में थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा। संपूर्ण श्रीमद् भागवतम में बारह स्कंद हैं और इन बारह स्कंदों में लगभग 335 अध्याय हैं। तो 335 अध्याय में पूरा का पूरा श्रीमद् भागवत जो है वो समेटा गया है। जैसे श्रीमद् भगवत Gita में 18 अध्याय हैं, ऐसे ही पूरी की पूरी श्रीमद् भागवतम में 335 अध्याय हैं। इसमें से सबसे अधिक 90 अध्याय केवल और केवल दसवें स्कंद में है। और दसवां स्कंद जो है वो पूर्णतः भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं से ओतप्रोत है। हर जगह सिर्फ़ भगवान श्री कृष्ण का ही लीलाओं का गुणगान इसमें किया गया है। दशम स्कंद को आश्रय के रूप में भी दिखा जाता है। तो वैसे तो श्रीमद् भागवतम में अध्ययन के लिए दस जो है वो टॉपिक हैं, दस विषय हैं, लेकिन उन दस विषयों में एक विषय है आश्रय, और आश्रय का मतलब है भगवान श्री कृष्ण की शरण लेना। तो भगवान श्री कृष्ण की शरण लेना यही श्रीमद् भागवतम का परम उद्देश्य है। तो दसम स्कंद में भगवान श्री कृष्ण के आश्रय तत्व का पूर्ण रूप से यहाँ पर वर्णन किया गया है। और आप देखिए कि ग्यारहवें स्कंद में भी लगभग इकतीस अध्याय हैं, तो इकतीस और नब्बे, तो टोटल 121 अध्यायों में केवल श्री कृष्ण की लीलाओं का ही वर्णन किया गया है। तो आप देख सकते हैं कि 335 में से 121 का अर्थ हो गया लगभग लगभग 35-40 परसेंट जो भागवतम है वो भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं के ऊपर ही आधारित है। तो भगवान श्री कृष्ण ही भागवतम का, श्रीमद् भागवतम का उद्देश्य है, और श्रीमद् भागवतम का जो आश्रय तत्व है भगवान श्री कृष्ण की शरणागति लेना, भगवान श्री कृष्ण के शरण में जाना, उसका जो मुख्य स्कंद है वो है दसम स्कंद। तो दसम स्कंद का पहला और दूसरा और तीसरा अध्याय आज हम उसके बारे में चर्चा करेंगे। और इसी दसम स्कंद के आरंभ में राजा परीक्षित जो है वो सुखदेव गोस्वामी से श्री कृष्ण के बारे में विस्तार से कथा करने का आग्रह करते हैं। वे उनसे कहते हैं कि आरंभ से लेके अंत तक आप कृपा करके भगवान श्री कृष्ण के बारे में विस्तार से बताएँ। तो पहले तीन श्लोक, अब आप ये देखिए कि जैसे मैंने यहाँ आपके सामने मैं स्लाइड जो है वो प्रस्तुत कर रहा हूँ, उसमें हम अभी दसम स्कंद के पहले अध्याय का अध्ययन कर रहे हैं और उस दसम स्कंद के पहले अध्याय के जैसे मैंने यहाँ एक से लेके चार यहाँ लिखा हुआ है, इसका अर्थ ये है कि ये एक से लेके चार जो श्लोक हैं पहले अध्याय के, उसमें क्या विषय उठाया गया है और उसके बारे में यहाँ जो चार श्लोक हैं उनके बारे में यहाँ स्लाइड के अंदर विस्तार से यहाँ पर मैंने बात लिखी हुई है जिससे हम आगे बढ़ेंगे। तो हर पंक्ति के आगे जो नंबर लिखे हुए हैं वो वास्तव में श्लोकों की संख्या है उसी अध्याय के। तो इससे आपको कठिनाई नहीं होगी समझने में हम क्या पढ़ रहे हैं और कैसे पढ़ रहे हैं। तो अध्याय पहला दसम स्कंद का, उसमें आरंभ करते हैं। पहले जो तीन श्लोक हैं उसमें परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी से आग्रह कर रहे हैं कि आपने सूर्य और चंद्र वंशों के बारे में मुझे विस्तार से वर्णन कर दिया है, लेकिन अब कृपा करके मुझे श्री कृष्ण और बलराम, श्री बलराम के बारे में वर्णन करें। मैं आपसे उनकी कथा सुनने के लिए बड़ा ही उत्सुक हूँ। और श्री कृष्ण की और बलराम जी की जो कथाएँ हैं उनके बारे में शुकदेव गोस्वामी पहले ही परीक्षित महाराज को उनके महत्व के बारे में, उनके गुणगान के बारे में बहुत कुछ बता चुके हैं। और परीक्षित महाराज भी अब यहाँ भगवान की लीलाओं के प्रशंसा में एक श्लोक यहाँ पर बोलते हैं और ये श्लोक बड़ा ही सुंदर है। उस श्लोक को हम थोड़ा सा देखेंगे। परीक्षित महाराज कहते हैं, निवृत्त तर्शैरुपगीयमानात् भवौषधात् श्रोत्र मनोभिरामात् का उत्तम श्लोक गुणानुवादात् पुमान विरज्येत बिना पशुघ्नात्। <clears throat> तो यहाँ भगवान की लीलाओं के बारे में, भगवान की कथाओं के बारे में उनका गुणगान करते हुए परीक्षित महाराज श्लोक बोलते हैं और कहते हैं, निवृत्त तरशैर उपगीयमानाद। हम्म? निवृत्त तरशैर, निवृत्त मतलब जिनके मन में सांसारिक, भौतिक जो भोग विलास हैं, भोग जो सांसारिक और भौतिक जो चर्चाएँ हैं, सांसारिक जो कथाएँ हैं, उनके, उनसे जो निवृत्त हो चुके हैं, उनमें जो अपनी अनासक्ति उत्पन्न कर चुके हैं, जो वैराग्य उत्पन्न कर चुके हैं तो ऐसे ही लोगों को इस प्रकार की चर्चा में आनंद आता है। किस प्रकार की चर्चा में? कृष्ण कथा जैसी चर्चा में आनंद आता है। फिर उसका गुणगान करते हुए आगे कहते हैं, भव औषधात। ये ऐसी कथाएँ हैं जो भव औषधि के समान है। भव औषधि का अर्थ क्या हुआ? भव का मतलब हुआ भौतिक संसार में जन्म और मृत्यु का चक्र। भव औषधात। तो इन कथाओं को सुनने से जो व्यक्ति है वो जन्म और मृत्यु के चक्र से छूटने लगता है। तो ये एक प्रकार की औषधि है। प्रभु की लीलाएँ औषधि के समान है और ये हमें जन्म और मृत्यु के चक्र से छूटने के लिए हमारा इलाज करती हैं, हमारा उपचार करती हैं। फिर उनकी और विशेषता क्या है? श्रोत्र मनो अभिरामात। श्रोत्र मनो अभिरामात। श्रोत्र श्रोत्र मतलब क्या होता है? कान, कर्ण। और मनो, मन का मतलब मन। अभिरामात अभिरामात मतलब बड़ा बड़ा सुंदर लगता है, बड़ा मधुर लगता है। ये जो कथाएँ हैं हमारे कानों को और हमारे मन को बहुत भाती हैं। और क उत्तम श्लोक गुणानुवादा, तो ऐसा कौन होगा जो ऐसे भगवान की महिमा को सुनना नहीं चाहेगा? और फिर वो कहती हैं विरज्येत बिना पशुघ्नाथ है। तो पहले खुद ही ये प्रश्न करती हैं कि ऐसा कौन व्यक्ति होगा जो इस भगवान की महिमा के को सुनना नहीं चाहेगा, जो इतनी मन को भाती हैं, कान को भाती हैं। तो फिर खुद ही उत्तर देती हैं, खुद ही उत्तर देते हैं यहाँ श्लोक में कि केवल कसाई, कसाई मतलब पशु घ्नात, पशु मतलब किसी पशु जो जानवर होते हैं, अघनात, अघनात मतलब उनका उनका वध करना। तो केवल कोई कसाई जैसा व्यक्ति ही ऐसा होगा जो ऐसा विषय सुनना नहीं चाहेगा। तो यहाँ पर परीक्षित महाराज आरंभ में भगवान की लीलाओं का गुणगान करते हैं और परीक्षित महाराज से उन कथाओं को सुनाने के लिए बड़ा आदर पूर्वक उनसे आग्रह करते हैं।
उसके बाद परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी के सामने भगवान श्री कृष्ण के प्रति उनके हृदय के अंदर जो कृतज्ञता का भाव था उसे व्यक्त करते हैं और उसे व्यक्त करते हुए वे यहाँ पर कुछ दो तीन श्लोकों में उसको वर्णन करते हैं। वो कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की हमारे परिवार के ऊपर अपार कृपा है। जो मेरे दादा थे, मेरे जो पितामह थे अर्जुन, उन्होंने भगवान श्री कृष्ण की कृपा से ही बड़ी सरलता से, बड़ी आसानी से कुरुक्षेत्र जैसा सागर पार कर लिया। कुरुक्षेत्र में जो युद्ध हुआ था उसमें इतने सारे सैनिक लड़े थे कि वो एक सागर के समान था, सैनिकों का सागर था। तो परीक्षित महाराज कह रहे हैं कि भगवान कृष्ण की कृपा से मेरे दादा अर्जुन ने कुरुक्षेत्र जैसे सागर को बड़ी सरलता से पार कर लिया। और ये कोई सर, ये कोई ऐसा वैसा सागर नहीं था। इस सागर में भीष्म जैसी बड़ी बड़ी मछलियां थीं, हैं। भीष्म जो थे उनके अर्जुन के पितामह थे, उनके दादा थे और बड़े ही दुर्दांत योद्धा थे, बड़े ही कुशल योद्धा थे। तो ऐसे भीष्म जैसे बड़े महान योद्धा से, जहां पर परीक्षित महाराज इस श्लोक में उन्हें मछलियों का संज्ञा दे रहे हैं कि उन्होंने भीष्म जैसी बड़ी बड़ी मछलियों से मेरे पितामह अर्जुन को बचाया। तो ऐसे श्री कृष्ण की चरण कमलों की नाव, ऐसा इसीलिए संभव हो पाया क्योंकि मेरे पितामह अर्जुन ने भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों की नाव पर सवार थे। तो यहाँ वो दृष्टांत दे रहे हैं कि कुरुक्षेत्र का जो युद्ध था वो सागर के समान था। भीष्म जैसे बड़े बड़े योद्धा जो थे वहां मछलियों के समान थे, लेकिन भगवान के चरण कमलों की जो कृपा थी मेरे दादा को प्राप्त थी और वो चरण कमल जो थे वो एक नाव के समान थे और उस नाव में बैठकर मेरे पितामह अर्जुन ने इस कुरुक्षेत्र जैसे सागर को बड़ी सरलता से पार कर लिया। और भगवान ने मुझे भी तब बचाया जब मैं गर्भ में था। तो परीक्षित महाराज स्वयं जब अपनी माता उत्तरा के गर्भ में थे तब भगवान श्री कृष्ण ने उनकी ब्रह्मास्त्र से रक्षा करी थी। तो ब्रह्मास्त्र का ये जो अस्त्र था ये अश्वत्थामा ने पांडवों के जो कुल थे उसका बिल्कुल विनाश करने के लिए उत्तरा के गर्भ पर ये अस्त्र जो था वहां फेंका था। लेकिन भगवान श्री कृष्ण ने उत्तरा के गर्भ में प्रवेश करके उस ब्रह्मास्त्र से जो तेज उत्पन्न होता है, जो गर्मी उत्पन्न होती है, उसको अपनी शक्ति के से उसको निष्क्रिय कर दिया और परीक्षित महाराज की वहां रक्षा करी। तो इस तरह से परीक्षित महाराज भगवान श्री कृष्ण की कृतज्ञ कथा सुनने से पहले उनकी कथा का गुणगान करते हैं और भगवान श्री कृष्ण के प्रति अपनी कृतज्ञता को व्यक्त करते हैं। और परीक्षित महाराज कई प्रश्न अब शुकदेव गोस्वामी के सामने रखते हैं। उनके मन में कई कई प्रश्न हैं और वे प्रश्न पूछते हैं कि हे परि, हे परीक्षित, हे सुखदेव गोस्वामी, कृपा करके मुझे बताएँ कि बलराम, देवकी और रोहिणी दोनों के पुत्र कैसे हुए? कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण को नंद के घर स्थानांतरित क्यों किया गया? भगवान श्री कृष्ण अपने संबंधियों के साथ कहाँ रहते थे? कृष्ण ने वृंदावन और मथुरा में क्या किया? उन्होंने कंस को क्यों मारा? कृष्ण कितने वर्ष तक वृष्णि के वंशजों के साथ रहे? उन्होंने उन कितनी पत्नियों से विवाह किया? वे द्वारका में कितने वर्ष रहे? तो इस प्रकार कई कई प्रश्न परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी से पूछते हैं। अब परीक्षित जी की जो उत्सुकता थी वो देखने लायक थी। वो अब सुखदेव गोस्वामी से कहते हैं कि जो कुछ मैंने यहाँ पूछा है कृपा करके वह तो मुझे समझाएँ ही, लेकिन जो मैंने आपसे नहीं भी पूछा है और आपके मन में है और आप समझते हैं कि वो जानने योग्य है, बतलाने योग्य है, तो कृपा करके मुझे वह भी बताएँ। तो यहाँ परीक्षित महाराज एक बड़े ही कुशल शिष्य का एक उदाहरण प्रस्तुत कर रहे हैं कि जो कुशल शिष्य होता है वो लर्न सीखने के लिए इतना आतुर रहता है कि वो अपने गुरु से वह तो जानना चाहता ही है जो उसके हृदय में शंकाएँ हैं, लेकिन उसके अतिरिक्त यदि गुरु के पास ज्ञान का कोई ऐसा भंडार है, कोई ऐसा ज्ञान का कोई ऐसी बात है, तो वह भी उसको जानने के लिए उत्सुकता रखते हैं। तो इसी भाव में परीक्षित महाराज सुखदेव गोस्वामी से अपनी मंशा उनके सामने व्यक्त कर रहे हैं। और फिर एक बार फिर वो भगवान की कथाओं की प्रशंसा करते हुए वे यहाँ कहते हैं कि मुझे भूख और प्यास मुझे परेशान नहीं कर रही है, तो कृपा आप ऐसा ना समझें कि मेरे पास बहुत छोटा टाइम है और मैं अभी आपकी कथा सुनते सुनते आ, मैं एक तरह से तृप्त हो गया हूँ। ऐसा नहीं है। भगवान श्री कृष्ण की कथाओं को सुनने के लिए मेरे पास समय ही समय है। आप कदापि ऐसा ना सोचें कि मुझे प्यास लगी होगी, मुझे भूख लगी होगी, इस कारण से मैं परेशान होऊँगा, लेकिन आपके मुख कमल से निकली कृष्ण कथा ही मेरा वास्तव में पोषण कर रही है। न ईशा दुस्सहा क्षुन्माम त्यक्तोदमपि बाधते पिबतम त्वन मुखाम भोज अच्युतम हरि कथामृतम। पिबंतम पिबंतम त्वन मुखाम भोज अच्युतम हरि कथामृतम। पिबंतम मतलब मैं आपके मुख कमल से, त्वन मुखाम भोजम, अम्बोज अम्ब, अम्बुज बोलते हैं कमल को, आपके मुख कमल से निकली कृष्ण कथा वास्तव में मेरा पोषण कर रही है। और आप ये ना समझें नैषादि दुस्सह शुन्माम त्यक्तोदमपि बाधते, कि शुन्माम, शुन्माम मतलब भूख है, मैं कोई भूख और प्यास से ऐसा नहीं है कि मैं मुझे कोई परेशानी हो रही है। आपकी जो मुख मुख कमल से जो कथाएँ निकल रही हैं, वास्तव में मैं मेरा हृदय जो है उनसे इतना पोषण प्राप्त कर रहा है कि मैं आपको व्यक्त नहीं कर सकता हूँ। तो इस तरह की भूमिका अब यहाँ परीक्षित महाराज ने सुखदेव गोस्वामी के समक्ष प्रस्तुत करी और बड़ी आतुरता वो दिखा रहे हैं कृष्ण कथा को सुनने के लिए। सुखदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज की आतुरता देखते हैं, उनकी उत्सुकता देखते हैं और बड़े प्रसन्न होते हैं और सुखदेव गोस्वामी भी परीक्षित महाराज की आरंभ में प्रशंसा करते हैं। कहते हैं कि हे राजन, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका कृष्ण कथा के प्रति जो आपका आकर्षण है वास्तव में बहुत ही अनुकरणीय है। मैं आपका ये कृष्ण कथा के प्रति जो आकर्षण है उनको देखकर, उनको जानकर वास्तव में बहुत ही प्रसन्न हुआ हूँ। हम्म। और ये बहुत ही उत्कृष्ट बात है कि आपका इतना आकर्षण है। और फिर वे एक श्लोक बोलते हैं, सुखदेव गोस्वामी कहते हैं कृष्ण कथा से तीन प्रकार के लोग शुद्ध होते हैं। वो कहते हैं वासुदेव कथा प्रश्न पुरुषान स्त्रीन पुनाति ही वक्तारम पृच्छकम श्रोत्रम वक्तारम पृच्छकम श्रोत्रम तत्पाद सलिलम यथा। वो यहाँ पर एक उपमा देते हैं कि जैसे भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों से गंगा नदी निकलती है और वो तीनों लोकों को शुद्ध बनाती है, उसी प्रकार से वासुदेव कथा से संबंधित यदि कोई व्यक्ति प्रश्न तो उससे तीन लोगों, तीन प्रकार के लोगों का कल्याण होता है। जैसे गंगा तीनों लोगों का कल्याण करती है, ऐसे ही वासुदेव कथा से संबंधित यदि कोई व्यक्ति प्रश्न पूछता है तो वह या उत्सुकता रखता है उसको जानने की, तो ऐसे में तीन प्रकार के लोग जो हैं उनका कल्याण होता है। तो वो तीन प्रकार के लोग कौन हैं? पहला वक्तारम। वक्तारम मतलब जो कथा वाचन करता है, जो कथा बोलता है। पृच्छकम, पृच्छकम मतलब जो कथा के मध्य में कोई प्रश्न पूछता है, कोई जिज्ञासा रखता है। और श्रोत्रम, श्रोत्रम का अर्थ हुआ जो सुनने वाला है। तो तीन प्रकार के लोग जो हैं वो लाभान्वित होते हैं भगवान श्री कृष्ण की कथा सुनकर। वैसे ही जैसे गंगा नदी से तीन लोग जो हैं शुद्ध हो जाते हैं। <clears throat> उसके उपरांत अब इतनी सब भूमिका बनाने के बाद परीक्षित महाराज और सुखदेव गोस्वामी के मध्य इतना वार्तालाप होने के बाद, भूमिका बनने के बाद सुखदेव गोस्वामी जो हैं अब कथा कहना आरंभ करते हैं। अब वो बोलते हैं कि एक बार की बात है कि जब भूमि देवी ने यह अनुभव किया कि उनका वे जो हैं आसुरी राजाओं के बोझ के तले दब चुकी हैं, इतने पाप जो है वो इकट्ठे हो चुके हैं, जो राजाओं के वेश में जो क्षत्रिय हैं लेकिन वास्तव में अपनी नियत से, अपने कार्यों से आसुरी हैं। जब भूमि देवी उनका बोझ बहुत अधिक महसूस करने लगी तो इस बोझ से निजात पाने के लिए, इससे छुटकारा पाने के लिए वे ब्रह्मा जी के पास जाती हैं।
उन्होंने एक गाय का रूप धारण कर लिया होता है और अत्यंत दुखियारी आँखों में आँसू भरकर वो भगवान ब्रह्मा के समक्ष प्रस्तुत होती हैं, प्रकट होती हैं और उनसे अपनी विपदा सुनाती हैं। ब्रह्मा जी पृथ्वी देवी की विपदा को सुनते हैं और उनको शिवजी तथा अन्य देवी देवताओं को साथ में लेकर वे क्षीर सागर के तट पर पहुँच जाते हैं। तो ब्रह्मा जी वहाँ जब शिव क्षीर सागर के तट पर पहुँच जाते हैं तो पहुँचने के बाद वे वहाँ पर क्षीर सागर के तट पर पहुंचकर समस्त देवताओं के साथ शिव जी के साथ ब्रह्मा जी जो हैं, वो भगवान विष्णु की पूजा आरंभ कर देते हैं। और बड़े ही मनोयोग से पुरुष सूक्त नामक वैदिक मंत्रों का पाठ क्षीर सागर में शयन करने वाले भगवान विष्णु के लिए वो वहाँ पर पुरुष सूक्त प्रार्थनाओं का पाठ आरंभ करते हैं। तो ये पुरुष सूक्त प्रार्थनाएँ क्या हैं? ये भगवान विष्णु के समक्ष बोले जाने वाली प्रार्थनाएँ हैं। सहस्र शीर्षा पुरुषा सहस्राक्ष सहस्रपाद स भूमि विश्वतो वृत्वा अत्यतिष्ठा दशांगुलम पुरुष एवेद गुम सर्वम यद भूतै यच्च भव्ययम। इस प्रकार से पुरुष सूक्त प्रार्थनाएँ जो हैं, वो ब्रह्मा जी विष्णु जी के लिए वहाँ क्षीर सागर के तट पर पहुंचकर आरंभ कर देते हैं। और ब्रह्मा जी जो है वो सीधा सीधा भगवान विष्णु के समक्ष नहीं आते हैं, ना विष्णु जी जो है वो सीधा सीधा ब्रह्मा जी के समक्ष आते हैं। लेकिन ब्रह्मा जी प्रार्थना करते करते जब समाधि में लीन हो जाते हैं, ध्यान में लीन हो जाते हैं, तब ब्रह्मा जी को भगवान विष्णु जो है वो मन से ही, हृदय के माध्यम से ही उनको अपना संदेश पहुंचाते हैं। भगवान कहते हैं कि ब्रह्मा जी को वो ये संदेश देते हैं कि वो जानते हैं कि वास्तव में पृथ्वी की क्या स्थिति हो रही है, वो इस संकट से अवगत हैं। और आप इसकी बात की चिंता ना करें, मैं जो है वो शीघ्र ही यदु और वृष्णि वंशों में प्रकट होऊँगा और वहाँ पर प्रकट होकर मैं वास्तव में भूमि पर जो अत्याचार हो रहा है, जो आसुरी राजाओं का जो अत्याचार हो रहा है, भूमि देवी को मैं उनसे उनको मुक्त कराऊँगा। <clears throat> इस प्रकार से भगवान विष्णु जो है वो हृदय के माध्यम से ब्रह्मा जी को संदेश पहुंचाते हैं और ये संदेश ब्रह्मा जी वहाँ पर जो उपस्थित देवी देवता हैं, जो पृथ्वी देवी हैं, उनको वहाँ पर पहुँचा देते हैं। इसके साथ साथ वे ये भी कहते हैं कि आ, मैं तो प्रकट होऊँगा, लेकिन आप जो समस्त देवी देवताएँ देवी देवता हैं, वे भी आ, मेरी इस लीला में भाग लेने के लिए आप भी पृथ्वी पर अलग अलग रूपों में अलग अलग जन्म लें, यदु वंश में और वृष्णि वंश में, और वहाँ पर देवताओं की पत्नियों को भी आना चाहिए, क्योंकि देवता देवी देव देवताओं की जो पत्नियाँ हैं वो जब वहाँ पर आएँगी तो उनको वहाँ पर प्रशिक्षण
किस चीज की बारे बताना जरा।
देवी देव, देवी, देवताओं की जो पत्नियाँ हैं उनको भी वे आने के लिए वहाँ पर आग्रह करते हैं कि जब वे वहाँ आएँगी और भगवान के साथ वहाँ पर लीला में भाग लेंगी तो उनको प्रशिक्षण मिलेगा और वो उस प्रशिक्षण को प्राप्त करने के बाद फिर आगे गोलोक वृंदावन में उनको भेज दिया जाएगा। साथ साथ वे ये भी बताते हैं कि मेरे आने से पहले संकर्षण जो है वो आएँगे। संकर्षण भगवान का ही विस्तार है। तो वो बताते हैं कि मेरे प्रकट होने से पहले संकर्षण जो है वो बलदेव के रूप में, बलराम जी के रूप में वहाँ प्रकट होंगे। साथ ही साथ विष्णु माया भी प्रकट होंगी। तो विष्णु माया ये कौन है? विष्णु माया ये भगवान की शक्ति है <clears throat> और इनके दो रूप होते हैं, जैसे योग माया और महामाया। तो महामाया जो है वो भौतिक जगत में जीवों को भ्रमित करने का कार्य करती है, भगवान से दूर ले जाने का कार्य करती है और ताकि जीव जो है वो समझ जाए कि भाई मेरा वास्तविक में जो सुख है वो भगवान के प्रति है। तो ये तो कार्य महामाया करती हैं, लेकिन योग माया जो है जब जीव शुद्ध हो जाता है तो उसी शुद्ध जीव को वही शक्ति योग माया उसे शुद्ध बनने और अपने, अपनी शक्ति भगवान की सेवा में लगाने में अधिकाधिक सहायक बनती है। तो दोनों जो महामाया है और जो योग माया है, वो विष्णु माया के रूप में यहाँ भगवान उनका उल्लेख करते हैं कि देवताओं भी प्रकट होंगे, बलदेव प्रकट होंगे, मैं स्वयं भी प्रकट होऊँगा और विष्णु माया भी प्रकट होंगी। तो इस प्रकार ब्रह्मा जी पृथ्वी माता को सांत्वना देकर लौट जाते हैं। अब वसुदेव यहाँ पर अब देखिए सीन चेंज होता है। यहाँ तो अभी हमने सीन देखा कि ब्रह्मा जी, देवी देवता, भूमि देवी ने भगवान से प्रार्थना करी कि वो अवतार लें और क्षीर सागर में जो विष्णु जी थे उन्होंने उनकी प्रार्थना सुनी। अब ये जो सीन है, अब ये सीन पहुँच गया है मथुरा में। मथुरा में ये अब यहाँ भागवतम में सत्ताईसवें अट्ठाईसवें श्लोक में ये वर्णन आता है कि यदुवंश के जो प्रमुख मुखिया थे उनका नाम था राजा शूरसेन। और एक समय पर प्राचीन काल में ये जो यदुवंश के मुखिया थे ये मथुरा नामक नगरी में रहने के लिए चले गए। और इन्हीं शूर वंश के जो, इन्हीं शूरसेन राजा के जो वंशज थे यदुवंशी, उनमें वसुदेव जी थे। और वसुदेव जी ने शूर वंश के जो वसुदेव थे उन्होंने देवक नामक जो राजा थे उनकी पुत्री का नाम था देवकी। तो शूर वंश के वसुदेव ने देवकी जी से विवाह किया, माता देवकी से विवाह किया। और विवाह होने के बाद, विवाह होने के बाद ऐसा वहाँ पर रीति थी, ये रीति आज भी आप देखते हैं उपस्थित है, जो वैदिक धर्म है, सनातन धर्म है, वो रीति आज भी है कि ये रीति थी कि जो लड़की का जो भाई होता है, वो विवाह के बाद जो लड़की को उसके पिता के घर से उसको उसके पति के घर पर लेकर जाता है। तो उसी रीति का एक तरीके से यहाँ पर पालन किया जा रहा था और <clears throat> कंस जो थे वो अपनी बहन देवकी को बड़ा स्नेह करते थे और इसी स्नेह के कारण वो देवकी और वसुदेव का जो रथ था उसको हाँक रहे थे। तो रथ हाँकना कोई बहुत महान सेवा नहीं होती है, बड़ा ही एक समझ लीजिए छोटा कार्य कहा जाता है सामाजिक दृष्टिकोण से। तो चूँकि स्नेह था अपनी बहन के प्रति तो इस प्रकार का कार्य वो वसुदेव और देवकी के लिए कर रहे थे। तो भागवतम में इस बात का भी उल्लेख है कि कैसे यहाँ पर आ, उनके जो पिता थे, देवकी जी के जो पिता थे देवक, उन्होंने बड़ा ही विशाल दहेज अपनी पुत्री के लिए उन्होंने यहाँ पर विवाह के अवसर पर दिया। तो उस दहेज का उल्लेख यहाँ पर है। 200 युवा दासियाँ दी जो स्वर्ण आभूषणों से सुसज्जित थीं, 400 हाथी दिए जो सोने से सजे हुए थे, दस हज़ार घोड़े दिए, अठारह हज़ार रथ दिए। तो इस प्रकार से एक बड़ा विशाल दहेज उन्होंने अपनी पुत्री के लिए वहाँ पर दिया। तो ऐसे अवसर पर वहाँ पर बड़ा ही उत्सव का माहौल था, उत्सव का वातावरण था, समारोह था, संगीत और वाद्यवंत्र वाद्य यंत्र जो थे वो बजाए जा रहे थे। तो ऐसे वातावरण में कर्ण जो, कंस जो हैं वो वसुदेव और देवकी का रथ हाँक कर उन्हें लेकर जाते हैं। तो रास्ते में, मार्ग में अचानक क्या होता है कि जब कंस घोड़ों की लगाम थामे मार्ग पर रथ हाँक रहा होता है तो एक अदृश्य आवाज़, एक अदृश्य ध्वनि आकाश से उसको संबोधित करती है। वो दिखाई नहीं देती कहाँ से आ रही है, कौन बोल रहा है, ऐसा कुछ नहीं होता है, है? तो वो ध्वनि उसको संबोधित करती है, वो कहती है, अरे मूर्ख दुष्ट, तुम जिस स्त्री को लिए जा रहे हो उसी की आठवीं संतान तुम्हारा वध करेगी। यहाँ पर जो श्लोक आता है उसमें जो शब्द है, अस्या अस्त्वा अष्टमो गर्भो, अस्या त्वाम अष्टमः गर्भ। अस्या मतलब इस देवकी का, त्वाम तुमको, अष्टमः गर्भ, आठवां जो गर्भ है, हंता याम, वो तुम्हारी हत्या करेगा, हंताम याम। तो तुम जिस स्त्री को तुम ये यहाँ लेकर जा रहे हो उसकी आठवीं संतान तुम्हारा वध करेगी। तो कंस जो है वो आसुरी स्वभाव का होता है और आसुरी स्वभाव के व्यक्तियों का ये एक उनकी नेचर होती है, उनकी प्रकृति होती है कि वो कभी भी उनका, उनके ऊपर विश्वास नहीं किया जा सकता। क्योंकि वे स्वार्थी होते हैं, वो अपना ही स्वार्थ सबसे पहले देखते हैं। तो जैसे ही उसने ये आकाशवाणी सुनी तो उसका स्वार्थ जो था वो जाग गया और जो स्नेह अपनी बहन के प्रति उसका था वो स्नेह सारा का सारा जाता रहा। उसने तुरंत, कंस ने तुरंत अपनी बहन देवकी का सिर काटने के लिए तलवार उठा ली। उसने बाएँ हाथ से अपनी बहन के बाल पकड़ लिए और सिर को धड़ से अलग करने के लिए दाहिने हाथ से अपनी तलवार निकाली और उस पर वार करने के लिए तैयार हो गया। लेकिन वसुदेव ये सब होता देख रहे थे और इतना सब देखने के बाद वसुदेव जो थे, चूँकि वे देवकी के पति थे, उन्होंने कृष्ण, उन्होंने कंस को शांत करने के लिए बीच में बीच बचाव किया और वे हस्तक्षेप हस्तक्षेप करने लगे और वो इस प्रकार से कंस को समझाने लगे। तो यहाँ वसुदेव जी जिस प्रकार से कंस को शांत करने का प्रयास करते हैं, वास्तव में उसमें बहुत सारी बातें हैं ऐसी जो सीखने के योग्य हैं, जो जानने के योग्य हैं। बड़ा सुंदरता से वे कंस को शांत करने का प्रयास करते हैं। तो इसको समझने के लिए ये जानिए कि वो मुख्य रूप से तीन प्रकार से कंस को शांत करने का प्रयास करते हैं। पहला, साम। साम का मतलब है मित्रवत व्यवहार करना। जैसे मित्र के साथ व्यवहार करना, आ, मैं और आप एक ही हैं, हैं आप तो बहुत महान हैं, समझाना बुझाना है, उसमें कोई फोर्स नहीं है, बस एक प्रकार से प्रेम से समझाना। मित्र के साथ हम ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करते ना, प्रेम से मित्रवत जब हम किसी से व्यवहार करते हैं तो साम। तो उन्होंने साम की जो एक नीति थी वो अपनाने का प्रयास किया। फिर भेद, भेद का मतलब भय के द्वारा कंस के अंदर उन्होंने कुछ भय उत्पन्न करने का प्रयास किया। और तीसरा न्याय, उन्होंने कंस के सामने कुछ तर्क दिए, कुछ दर्शन, फिलॉसफी इत्यादि उन्होंने उसके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास किया और इस प्रकार से वसुदेव जो है वो कंस को शांत करने का प्रयास करते हैं। हम देखते हैं कि अलग-अलग तरीके से वो कैसे समझाते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं साम। तो यहाँ पाँच प्रकार के साम मित्रवत व्यवहार कैसे करना है उसका उल्लेख यहाँ पर मैंने किया है इस स्लाइड में, देखते हैं। गुण कीर्तनम, गुण कीर्तनम का अर्थ है सामने वाले की गुणों का कीर्तन करना, उसका गुणगान करना। तो वसुदेव जी कंस को कहते हैं आप तो भोज वंश के रत्न श्रेष्ठ हैं, हैं? भोज वंश में जितने भी राजा हुए हैं आप उनमें सबसे श्रेष्ठ हैं, आप तो उसके रत्न श्रेष्ठ हैं। फिर संबंध, आपस में एक प्रकार का संबंध, एक जैसा संबंध कि उनको याद दिलाते हैं। वो कहते हैं कि आप किसी छोटे मोटे वंश से नहीं हैं, आप बड़े एक महान वंश से हैं और किसी महान वंश के एक राजा को एक स्त्री के ऊपर, एक निर्बल स्त्री के ऊपर वार करना, उसका, उसकी हत्या करना, ये आपको शोभा नहीं देता है। फिर वे उसको समझाते हैं कि भाई इसमें लाभ नहीं है कोई, ये जो आप कार्य करने वाले हैं इससे कोई लाभ आपको नहीं मिलने वाला है। वो कहते हैं स्त्री हत्या से आपको क्या लाभ होगा, आप आप इतने महान हैं, आप इतने वैभवशाली हैं, आपको इससे कोई लाभ नहीं होने वाला। फिर अभेद, अभेद का मतलब आप में और मेरे में अंदर कोई भेद नहीं है। वो कहते हैं ये तो तुम्हारी अपनी बहन है, आपकी पुत्री की तरह है, आपको तो इसकी रक्षा करनी चाहिए। तो इस तरीके से वो मित्रवत व्यवहार उसके साथ करते हैं। फिर अंतिम क्या है, उपकृति। उपकृति मतलब उपकार, उपकार का भाव उसके भीतर उत्पन्न करना। उपकार का भाव का अर्थ है उदारता की भावना उसके अंदर पैदा करना, सामने वाले व्यक्ति के अंदर। तो वो कहते हैं कि यदि आप देवकी को छोड़ देंगे, यदि आप देवकी को क्षमा कर देंगे या देवकी को आप हत्या उसकी नहीं करेंगे, तो वास्तव में आप मेरे ऊपर बहुत बड़ा उपकार करेंगे, मेरे ऊपर आपकी बहुत बड़ी कृपा होगी। तो इस प्रकार से <clears throat> पाँच प्रकार का मित्रवत व्यवहार करके जो वसुदेव जी थे वो अपनी पत्नी देवकी की रक्षा करने का प्रयास करते हैं। वे अब कहते हैं भेद और न्याय। तो हमने देखा साम में कैसे वो वसुदेव जी कंस को समझाने का प्रयास करते हैं। अब देखते हैं भेद। भेद का अर्थ है कंस के हृदय में भय उत्पन्न करना। अभी तक तो वो मित्रवत व्यवहार कर रहे थे, समझा रहे थे, बुझा रहे थे, लेकिन भेद, भेद में वो सामने वाले व्यक्ति के हृदय में भय उत्पन्न करते हैं। वो कहते हैं आज तो देवकी का विवाह हुआ है और इस दिन बहन की हत्या करने से आपको बहुत पाप लगेगा, तो आपको इस पाप का भय होना चाहिए। यदि ये पाप लगेगा तो वास्तव में आपका अगला जन्म जो है वो अच्छा नहीं होगा, आप निचले लोकों में जाएँगे। तो इस प्रकार से भेद का वो प्रयोग करते हैं। फिर कहते हैं अगर आप बहन की हत्या करेंगे तो इस कारण अलग-अलग परिवारों में, आपके परिवार में और मेरे परिवार में एक प्रकार से कलह का वातावरण उत्पन्न होगा। तो आप परिवार में इस कलह के वातावरण को उत्पन्न करने से बचें। तो आपके लिए ये जो हत्या जैसा जो ये तो, जो इतना, इतना घृणित कार्य है, इसको करने से आप बचें। तो उसके बाद अंतिम जो उनका जो हथियार था, उन्होंने देखा कि कंस को ना तो आ, साम से और ना ही भेद से, ना ही भय उत्पन्न करके और ना ही मित्रवत व्यवहार उत्पन्न करके उसको समझा पा रहे हैं। अब वे न्याय का सहारा लेते हैं। वो कहते हैं न्याय का अर्थ है तर्क। तर्क द्वारा अब उसको समझाते हैं और कुछ फिलॉसफी, दर्शन इत्यादि उनके सामने, कंस के सामने वो प्रस्तुत करते हैं। वो उसको बताते हैं कंस को, जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है। हे कंस, आप ऐसा ना समझें कि आप यदि देवकी को मार देंगे तो आपकी मृत्यु नहीं होगी। आपकी मृत्यु तो तब भी होगी। तो जिसने जन्म लिया है उसकी मृत्यु निश्चित है। तो मारने वाला जो है वो देवकी नहीं है, देवकी का पुत्र होने वाला है। तो आप देवकी को मारकर ऐसा क्या करने वाले हैं कि आपकी आपकी मृत्यु जो है वो बच जाएगी। तो इस प्रकार से वो उसको अलग अलग प्रकार के यहाँ पर तर्क देते हैं। फिर कहते हैं, जन्म के बाद कर्म के अनुसार जीव को स्वतः ही दूसरा शरीर मिल जाता है। तो जब जीव को दूसरा शरीर मिलता है, वो उसके कर्म के अनुसार मिलता है। तो आप ऐसा कर्म ना करें कि आपको कोई ऐसा शरीर प्राप्त हो जो अवांछनीय हो, जो आप जो आपको पसंद ना हो, जो आपके लिए हानिकारक हो। तो इस प्रकार से वो अलग अलग प्रकार से दर्शन देते हैं। तो ये आप देखिए यहाँ पर कि वास्तव में वसुदेव जी कंस को यहाँ आत्मा का सिद्धांत समझा रहे हैं। तो आत्मा और शरीर का जो अंतर है वो हम भगवत Gita में भी पढ़ते हैं। भगवत Gita में भगवान श्री कृष्ण अर्जुन को सबसे पहले आत्मा और शरीर के भेद के बारे में ही बताते हैं। और हम यहाँ देख सकते हैं कि अभी तो श्री कृष्ण का जन्म ही नहीं हुआ है और श्री कृष्ण के जन्म से पहले ही हम देख रहे हैं कि जो उनके पिता हैं वसुदेव, वो कंस को वही आत्म तत्व के शरीर और आत्मा जो है वो भिन्न है, वही आत्म तत्व का ज्ञान दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि आत्मा और शरीर का जो जो भेद है उसका विज्ञान, उसका ज्ञान हमें मात्र भगवत Gita से ही मिलता है, परंतु वास्तव में वैदिक संस्कृति में ये आपको हर प्रकार के शास्त्र में आत्मा और शरीर का ये जो भेद है उसका विज्ञान आपको पढ़ने को मिल सकता है। और वसुदेव जी अलग अलग प्रकार की उपमाएँ देकर अलग अलग प्रकार के दृष्टांत देकर आत्मा और शरीर का भेद अब कंस को समझाने का प्रयास करते हैं। जैसे भगवत Gita में आप पढ़ते हैं, <clears throat> भगवान कहते हैं कि जैसे व्यक्ति हर रोज अपने वस्त्र बदल लेता है, इसी प्रकार से आत्मा भी जो है वो शरीर बदल लेती है। तो वस्त्र का उदाहरण भगवान श्री कृष्ण Gita में देते हैं। इसी प्रकार से वसुदेव जी भी अनेक अनेक प्रकार के यहाँ पर उदाहरण देते हैं, दृष्टांत देते हैं। तो पहला उदाहरण वो देते हैं कि जैसे एक व्यक्ति चलता है, तो जब व्यक्ति चलता है तो चलते चलते वो पहले अपना एक पैर जो है सामने रखता है और जब उस पैर को सामने जमा लेता है तभी वो अपना दूसरा पैर उठाता है, है ना। तो इसी तरीके से उनका कहने का तात्पर्य यह है कि आत्मा एक शरीर छोड़ती है और दूसरे शरीर में चली जाती है। तो ये वैसा ही है कि जैसा एक व्यक्ति चलता है जब, तो वह एक पैर उठाता है और दूसरा पैर रखता है। तो आत्मा एक शरीर छोड़ती है और दूसरे शरीर में वो प्रवेश करती है। तो एक एक उपमा ये देते हैं। फिर अगली उपमा क्या देते हैं कि जैसे एक जो कीड़ा है वो एक पत्ती पर उपस्थित होता है, तो जो कीड़े होते हैं उन्हें पत्तियाँ खाने का बड़ा शौक होता है, बड़े उनको पत्तियाँ अच्छी लगती हैं। तो ये जो कीड़े हैं जब वो एक पत्ती को चबाते हैं और वो पत्ती समाप्त होने वाली होती है तो वो एक पत्ती का सहारा लेकर वो किसी दूसरे पत्ती के ऊपर पहुँच जाते हैं। तो ये भी वो ये समझाना चाह रहे हैं कि आत्मा भी एक शरीर को छोड़कर दूसरे शरीर पर चली जाती है। फिर तीसरी उपमा वो देते हैं कि स्वप्न की भांति हमारा शरीर भी अनित्य है। तो जैसे हम जब स्वप्न देखते हैं तो स्वप्न में हम अलग अलग प्रकार के अपने लिए रोल, अपने लिए अपने लिए जो उपाधियाँ हैं वो अलग अलग उपाधियाँ निश्चित कर लेते हैं। जैसे किसी सपने में हम राजा बन जाते हैं या किसी सपने में हम भिखारी बन जाते हैं, लेकिन जैसे ही हमारी निंद्रा खुलती है तो वो सपना जो है वो समाप्त हो जाता है। तो सपना यानी कि अनित्य है। अनित्य मतलब वो परमानेंट नहीं है। हम जो सोच रहे थे कि हम राजा हैं या हम भिखारी हैं, वो परमानेंट नहीं है। इसी प्रकार से ये शरीर भी अनित्य है। स्वप्न की भांति ये शरीर भी अनित्य है। और फिर वसुदेव जी कहते हैं कि अगला शरीर जो आपको मिलना है, वो वास्तव में किसी भी जीव को जो मिलता है, वो मन की चंचलता के कारण मिलता है। क्योंकि मन बड़ा चंचल है, मन चंचल होने के कारण अलग अलग इंद्रिय विषयों में भोग विलास करने में आतुर रहता है, वहाँ लगा रहता है। और इसी भोग विलास के कारण वास्तव में जीव जो है वो अपना अलग जन्म जो है वो उसका निर्माण करने लगता है। कोई जो जीव सत्वगुणी वस्तुओं के प्रति आकर्षित होता है, उसे अगला जन्म जो है वो सात्विक मिलता है। जो रजोगुणी वस्तुओं के प्रति आकर्षित होता है, उसे रजोगुणी शरीर मिलता है। इस प्रकार से शरीर जो है वो मन की चंचलता के कारण निर्धारित होता है। फिर अंतिम उपमा यहाँ पर वे देते हैं, सूर्य और चंद्रमा का प्रतिबिंब वायु के कारण विकृत जीव भी भौतिक विचारों के कारण विभिन्न शरीर प्राप्त करता है। तो यहाँ जब चौथी उपमा वो दे रहे हैं, वो है सूर्य और चंद्रमा का जो प्रतिबिंब जल के अंदर पड़ता है। तो आप देखें, जब रात्रि में चंद्रमा होता है और दिन में सूरज होता है, जब उसका प्रतिबिंब जल के अंदर पड़ता है तो वह प्रतिबिंब, मान लीजिए उस जल के अंदर लहरें उत्पन्न हो, लहरों के उत्पन्न होने के कारण वो जो प्रतिबिंब है वो गोल नहीं नज़र आता है। वो कई बार लंबा नज़र आता है, कई बार टेढ़ा नज़र आता है, कई बार बांका नज़र आता है। तो यहाँ कहने का तात्पर्य वसुदेव जी का ये है कि जैसे सूर्य और चंद्रमा का जो प्रतिबिंब है, जो रिफ्लेक्शन है, पानी में लहरों के कारण बिगड़ा हुआ नज़र आता है, उसी प्रकार से जब व्यक्ति जब व्यक्ति अपने मन की चंचलता के कारण अलग अलग धारणाएँ इस जीवन में अपनी बना लेता है अलग अलग धारणाएँ बना लेता है कि मैं तो क्षत्रिय हूँ, मैं तो ब्राह्मण हूँ, मैं तो वैश्य हूँ, मैं तो राजा हूँ, मैं तो आ, आ, मैं तो इंजीनियर हूँ, डॉक्टर हूँ, इत्यादि इत्यादि। इस प्रकार की धारणाएँ जब वो अपने मन के कारण बना लेता है तो इसी कारण से उसको अगला शरीर उसको वह प्राप्त होता है। तो वास्तव में आत्मा जो है ना तो वो इंजीनियर है ना डॉक्टर है, आत्मा तो वास्तव में भगवान का अंश है। तो जो जीव इस बात को नहीं समझता है कि वो भगवान का अंश है और मन की चंचलता के कारण वो अपने आप को अलग अलग प्रकार की उपाधियों से आ, समझने लगता है। तो ऐसा व्यक्ति वैसा ही है जैसे सूर्य और चंद्रमा का प्रतिबिंब वायु के कारण विकृत हो जाता है, बिगड़ जाता है। और जो लोग ईर्ष्यालु होते हैं, अपवित्र कार्य करते हैं, उनको ऐसा शरीर मिलता है जिससे उनको अगले जन्म में कष्ट भोगना पड़ता है। तो यहाँ वसुदेव जी देखिए, आप भागवतम में श्रीमद् भगवत Gita को ही यहाँ पर वो समझा रहे हैं। तो भगवत Gita ऐसा नहीं है कि जब भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को उसकी शंका को दूर करने के लोग बोला था, वही उसी उसी स्थान पर वह दर्शन उपस्थित है। वैदिक साहित्य में, श्रीमद् भागवतम में ये दर्शन जो है आपको अनेक अनेक स्थान पर मिल जाएगा। <clears throat> तो कोई भी वैदिक साहित्य यदि आप पढ़ते हैं, जैसे श्रीमद् भागवतम है और अन्य उपनिषद इत्यादि हैं, उनको पढ़ने के लिए, उनको समझने के लिए मूलतः यदि आपका ज्ञान भगवत Gita में बड़ा ही प्रगाढ़ होगा, बड़ा ही अच्छा होगा, तो आपको ये साहित्य पढ़ने में बड़ा ही रुचि आएगी। भागवतम पढ़ने में, उपनिषद पढ़ने में आप उसको बड़े अच्छे से उसको समझ सकेंगे। तो यहाँ देखिए जो वसुदेव जी यहाँ जो उपमाएँ दे रहे हैं, उनको यहाँ मैंने चित्र के रूप में आपको यहाँ स्लाइड में दिखाने का प्रयास किया है। कैसे यहाँ पर वो बता रहे हैं कि एक पैर उठाता है, दूसरा पैर रखता है। ये चंद्रमा का ये प्रतिबिंब आप देखिए बड़ा लंबा सा दिखाई दे रहा है, गोल नहीं दिखाई दे रहा है। पानी की लहरों के कारण ये विकृत हो गया है। और ये व्यक्ति जो है स्वप्न में है, स्वप्न में वो अलग अलग प्रकार की उपाधियों की कल्पना करता है। और ऐसे ही ये जो कीड़ा है वो जब एक पत्ती से अपना पेट भर लेता है तो उसी पत्ती का सहारा लेकर वो दूसरी पत्ती पर चढ़ने का प्रयास करता है। वैसे ही आत्मा भी एक शरीर छोड़कर दूसरा शरीर लेने का प्रयास करती है। तो इस तरीके से अलग अलग उपमाएँ देकर वसुदेव जी कंस को यहाँ पर तर्क द्वारा, न्याय द्वारा समझाने का प्रयास करते हैं। फिर आपकी छोटी बहन है, आपकी बेटी जैसी है, आपकी स्नेह की पात्र है, हे दीन वत्सल, हे कृपा करके आप इसे छोड़ दीजिए। लेकिन कंस जो था वो एक आसुरी संस्कृति का अनुयायी था, है? साम और भेद उसे शांत नहीं कर सके। अब जब साम और भेद उसे शांत नहीं कर सके, तब वसुदेव जी जो थे वो चिंतित हो गए। लेकिन चिंता में भी उन्होंने बुद्धिमानी नहीं छोड़ी, उन्होंने सोचना नहीं छोड़ा और उन्होंने अपना दिमाग लगाया, बुद्धि लगाई और सोचने लगे कि ये आसुरी आदमी है, ये तर्क से, बुद्धि, तर्क से, साम से, भेद से ये मानने वाला नहीं है। अब वो सोच रहे हैं कि कैसे देवकी को मैं उसकी रक्षा कर सकता हूँ। <clears throat> अब वो बोलते हैं कि देखिए, यहाँ पर श्रीमद् भागवतम में वास्तव में जो वर्णन होता है, ये आपने जैसे सुना शुकदेव गोस्वामी परीक्षित महाराज को कर रहे हैं। तो शुकदेव गोस्वामी बीच बीच में यहाँ पर कुछ इस प्रकार के श्लोक बोल रहे हैं। वो कहते हैं कि बुद्धिमान मनुष्य को चाहिए कि जब तक बुद्धि तथा शारीरिक पराक्रम रहे, तब तक वह मृत्यु से बचने का प्रयास करता रहे। तो ये अड़तालीसवां श्लोक है, देखिए यहाँ पर।
तो यहाँ कहने का भाव ये है कि जब तक व्यक्ति के अंदर बुद्धि है, जब तक व्यक्ति अंदर पराक्रम है, उसे मृत्यु को आसानी से, सरलता से स्वीकार नहीं करना चाहिए। उसे पूरा प्रयास करना चाहिए कि मृत्यु जो है वो टले। और ऐसा प्रयास क्यों? क्योंकि ये जो शरीर है, ये एक साधन के समान है और इस शरीर को साधन का, इसका उपयोग करके ही वास्तव में हम इस भव सागर से, जन्म और मृत्यु के चक्कर से निकलने का प्रयास कर सकते हैं। तो हमें इस शरीर की आवश्यकता है, तो इस शरीर को हमें निग्लेक्ट नहीं करना चाहिए, हमें इसका तिरस्कार नहीं करना चाहिए। तो यही भावना से यहाँ पर ये श्लोक कहा गया है कि जब तक बुद्धि है, जब तक पराक्रम है, हमें मृत्यु से बचना चाहिए। और इसी बुद्धिमानी का, इसी पराक्रम का यहाँ परिचय अब वसुदेव जी जो हैं वो कंस के समक्ष प्रस्तुत करते हैं। वो कहते हैं कि देखो भाई, मारना देवकी को तो नहीं है, आकाशवाणी ने क्या कहा है, इसके आठवां गर्भ जो है वो आपको, वो हत्या करेगा, तो देवकी तो आपको मारेगी नहीं है, इसके पुत्र आपको मारेंगे। तो मैं आपको वचन देता हूं, मैं आपको प्रॉमिस करता हूं कि जब भी देवकी का कोई भी पुत्र उत्पन्न होगा, मैं स्वयं ही आपको उसके पास ले आऊंगा, आप जो चाहें उसका कर लें। तो इस प्रकार से वसुदेव जी बुद्धिमानी का प्रदर्शन करते हैं और कंस को के सामने ये प्रस्ताव रखते हैं कि मैं आपके सामने जब भी कोई पुत्र उत्पन्न होगा मैं उसको ले आऊंगा, आप उसके साथ जो चाहे करना वो करें। और कंस जो है सौभाग्यवश इस बात से सहमत हो जाता है, इस बात को मान जाता है कि ठीक है। और यहाँ देखिए कि यहाँ कंस वास्तव में आसुरी व्यक्ति है, यहाँ जो कंस सहमत हो जाता है, यहाँ वास्तव में वसुदेव जी की एक प्रकार से महानता है कि कंस यहाँ सहमत हो जाता है। कैसे? उनकी महानता कैसे है? वसुदेव जी के जो वचन हैं, वो इतने रिलायबल व्यक्ति हैं, इतने सत्यनिष्ठ व्यक्ति हैं कि कंस जैसा असुर भी वसुदेव जी के वचनों पर विश्वास करता है। तो यहाँ वसुदेव जी की सत्यनिष्ठता है कि जो बात बोली है, जो बात कही है, उस पर मैं अडिग रहूंगा, ये कंस जानता है। तो कंस ने जब ये सुना कि वसुदेव जी ने ये प्रॉमिस किया है, ये वायदा किया है, वचन दिया है, तो वो सहमत हो जाता है। अब आगे के श्लोकों में इस बात का वर्णन है कि कैसे वसुदेव जी और देवकी जब उनके पहला पुत्र होता है तो उस पुत्र को वसुदेव जी ये सोचते हैं कि वास्तव में अगर मैं इस पुत्र को कंस के सामने नहीं ले जाऊँगा तो मेरा वचन भंग होगा और मैं झूठा साबित हो जाऊँगा। तो बड़ी ही कठिनाई से, बड़ी ही पीड़ा से वो अपने प्रथम पुत्र जिसका नाम कीर्तिमान था, वो कंस के हाथों सौंपने के लिए कंस के पास चले जाते हैं। लेकिन इस बीच भागवत में एक बड़ा ही सुंदर श्लोक आता है और वह श्लोक है कि साधु के लिए कोई निर्णय कठिन नहीं होता है, कोई निर्णय कष्टदायक नहीं होता है। क्यों? ऐसा क्यों लिखती है भागवतम? ऐसा वो इसलिए लिखती है कि जो साधु व्यक्ति होते हैं वो तो वास्तव में अपने जीवन में नियमों और सत्य व्रत से वो जो है बंधे होते हैं, तो उनके लिए कठिनाई नहीं होती है ऐसा निर्णय करने में, क्योंकि उन्हें मालूम है कि उन्हें तो वास्तव में इसी रास्ते पे चलना है। तो बड़ा ही आ, उनके लिए निर्णय लेना कोई कठिनाई नहीं होती है। तो इसी बात को यहाँ लिखते हैं, किम दुस्सहम नु साधूनाम विदुषाम किम अपेक्षितम किम अकार्यम कर्दयाणाम दुस्त्यज्यम किम धृतात्मनाम। अर्थात ऐसा कौन सा निर्णय है जो साधु के लिए कष्टदायक नहीं है? कोई निर्णय ऐसा नहीं है जो साधु के लिए कष्टदायक है। विदुषाम किम अपेक्षितम, विदुषाम मतलब जो विद्वान है उसके लिए निर्भर होने के लिए कोई ऐसी चीज नहीं है, क्योंकि विद्वान व्यक्ति तो हर जगह हर परिस्थिति में कोई ना कोई रास्ता निकाल लेता है, तो वो किसी के ऊपर भी निर्भर नहीं होता है। विदुषाम किम अपेक्षितम, उसे किसी से अपेक्षा नहीं होती है। किम अकार्यम करदायाणाम <clears throat> कदर्याणाम, किम अकार्यम कदर्याणाम, इसका अर्थ यह है कि जो व्यक्ति धूर्त होता है, जो व्यक्ति निम्न चरित्र वाला होता है, ऐसा कोई कार्य नहीं है जो उसके लिए वर्जित ना हो। वो वर्जित हो ना वर्जित हो, वो हर कार्य करने के लिए तैयार रहता है। तो ये निम्न व्यक्ति के चरित्र का एक तरीके से परिचायक है। और फिर दुस्त्यज्यम किम धृतात्मनाम, दुस्त्यज्यम, दुस्त्यज्यम किम धृतात्मनाम, मतलब जो भगवान के भक्त होते हैं, जिन्होंने अपना सब कुछ, हाँ, जिन्होंने अपना सब कुछ भगवान के चरणों में अर्पण कर दिया होता है, उनके लिए कुछ भी त्याग करना कभी भी कठिनाई का कारण नहीं होता है। तो इस प्रकार से यहाँ भागवतम में बीच बीच में, कथा के बीच बीच में इस प्रकार से बड़े सुंदर सुंदर श्लोक यहाँ पर भागवतम में आप पढ़ने को मिल सकते हैं, जहाँ आप वास्तव में जीवन में किस प्रकार से जीवन व्यतीत करना है उसको आप समझ सकते हैं। तो इसी भावना के साथ है कि इसी निर्णय को लेते हुए, क्योंकि वे सत्यनिष्ठ व्यक्ति थे वसुदेव जी, वो कंस के पास ले जाते हैं। कंस जो है उसके हृदय में अब थोड़ी सी, जब वो देखते हैं कि वसुदेव इतने सत्यनिष्ठ हैं और अपना वचन पूरा करने के लिए वो उनके पास आ गए हैं, तो वो उसके हृदय में कुछ सद्भावना जागृत होती है और वो कहते हैं कि मुझे तो सिर्फ आठवीं संतान से मतलब है, इसने आकाशवाणी ने वास्तव में आठवीं संतान के बारे में कहा था, तुम इस बच्चे को वापस ले जाओ।
वसुदेव जी वास्तव में कंस की बात सुनते अवश्य हैं, लेकिन वो जानते हैं कि ये आसुरी स्वभाव का व्यक्ति है तो उस पर कभी भी भरोसा नहीं करते कि इसके शब्दों का कोई भरोसा नहीं है, ये कभी भी पलट सकता है। और वो वापस तो ले जाते हैं, लेकिन आ, मन में उनके भावना यही है कि इस इस व्यक्ति का भरोसा नहीं किया जा सकता। इसी बीच नारद मुनि कंस के दरबार में प्रस्तुत होते हैं और वे कंस को भयभीत करते हैं। वो कह, क्या कहते हैं? वो कंस के सामने आते हैं और कहते हैं कि देखो कंस, मैं तुम्हें एक बात बताने आया हूँ। ऊपर देवी देवताओं के बीच में, गवर्नमेंट में जो काम चल रहा है, जो बातचीत चल रही है, जो समाचार मुझे मिला है, वो मैं तुम्हें बताने आया हूँ। सभी देवता जो हैं पृथ्वी पर जन्म लेने वाले हैं। अलग अलग कुलों में अलग अलग तरीके से वो सभी देवता पृथ्वी पर जन्म लेने वाले हैं और ऐसा निर्णय हुआ है कि पृथ्वी का भार कम करने के लिए असुरों का वध होने वाला है। तो इस प्रकार का वचन बोलकर नारद मुनि जो है वो कंस के मस्तिष्क में शंका का बीज जो है वो बोने, बो देते हैं। अब कंस नारद मुनि के वचन सुनकर सोच में पड़ जाता है कि मैंने वसुदेव को मना तो कर दिया, लेकिन अब नारद मुनि कह रहे हैं कि असुरों का वध करने के लिए देवी देवता जन्म लेने वाले हैं तो क्या पता विष्णु जो है वो इसी संतान के रूप में जन्म ले ले, पहली संतान के रूप में जन्म ले ले, आठवीं आठवीं के रूप में जन्म ना ले, पहली, दूसरी, तीसरी कोई भी संतान के रूप में जन्म ले ले। तो जैसा ही उसके मन में ये भाव होता है, उत्पन्न होता है, इस शंका के कारण कंस जो है वो तुरंत वसुदेव और देवकी को बंदी बना लेता है, उसे लोहे की जंजीरों में जकड़ लेता है और इस भविष्यवाणी से सशंकित होकर कि विष्णु उसका वध कभी भी कर सकते हैं, हर संतान का वो देवकी की और वसुदेव की उनका वध करना आरंभ कर देता है और उनको एक एक करके मार डालता है। <clears throat> तो यहाँ सड़सठवें श्लोक में श्रीमद् भागवतम में इस बात का वर्णन है कि जो लालची लोग होते हैं, जो लोभी होते हैं, उनका कभी भी भरोसा नहीं किया जा सकता। वे इतने स्वार्थी होते हैं कि वे अपने स्वार्थ में अपने पिता की, अपने भाई की, अपने किसी भी संबंधी की, शत्रुओं की, वो अंधाधुंध जो है वो वध कर सकते हैं। अपनी सनक को पूरा करने के लिए वो किसी का भी भाई, पिता, मित्र, किसी का भी वध कर सकते हैं। तो यहाँ इस बात का भी वर्णन आता है कि पूर्व जन्म में, और नारद जी ये बात कंस को बताते हैं कि पूर्व जन्म में कंस जो था वो कालनेमी नामक असुर था और इस असुर का वध वास्तव में विष्णु जी के हाथ हुआ था। तो ये बात सुनकर कंस वास्तव में बड़ा ही एक प्रकार से बिल्कुल पलट जाता है, बिल्कुल बदल जाता है और हर किसी से वो द्वेष करने लगता है। जो भी यदुवंश में व्यक्ति होता है, वो हर उस यदुवंशी व्यक्ति से द्वेष करने लगता है, ईर्ष्या करने लगता है। तो आप देखते हैं कि भगवत Gita में बताया गया है, आप देखेंगे सोलहवें अध्याय में ये पढ़ेंगे कि भगवान कहते हैं कि जो व्यक्ति आसुरी स्वभाव के होते हैं, वो जन्म जन्मांतर तक भी आसुरी स्वभाव उनका जल्दी से जाता नहीं है। अन्यथा किसी भक्त की कृपा ना हो जाए या वास्तव में कोई पुण्य वो ना कर ले तो आसानी से, सरलता से वो आसुरी स्वभाव नहीं जाता है। तो इसीलिए भगवत Gita ये जो शास्त्र है, हमें बड़ा ही आगाह करते हैं कि हमें बुरी वस्तुओं से, बुरी चीज़ों से बचकर रहना चाहिए, क्योंकि यदि हम उनमें लिप्त होंगे तो हम आसुरी स्वभाव अपने अंदर उत्पन्न करने की ओर प्रगतिशील होंगे, तो हमें उनसे बचना चाहिए। तो अब ये जो कंस था वो इतना इन सभी अपने परिवार वालों से, यदुवंशियों से द्वेष करने लगा कि उसने अपने पिता उग्रसेन को भी बंदी बना लिया और स्वयं जो है वो राज्य का शासन स्वयं चलाने लगा। तो यहाँ अब आप देखिए कि ये जो दसवें स्कंद का जो पहला अध्याय है वो यहाँ पर पूर्ण होता है। अब हम दसवें स्कंद के दूसरे अध्याय पर पहुँचने, पहुँच रहे हैं और इस अध्याय में जो मुख्य विषय है वो है कैसे भगवान श्री कृष्ण जो है वो माता देवकी के गर्भ में उत्पन्न होते हैं, माता देवकी के गर्भ में प्रकट होते हैं और अनेक देवी देवता जो हैं वो गर्भ में ही भगवान श्री कृष्ण की स्तुति करते हैं। अब देखिए ये जो दूसरा अध्याय है उसमें पहले जो चार श्लोक हैं उसमें कंस के अत्याचार का वर्णन यहाँ पर है। नारद मुनि ने कंस को भयभीत किया, उनसे आशंकित होकर कंस ने वास्तव में अलग अलग राक्षसों की सहायता से वो अपने यदुओं को सताने लगा और इतना सताया इतना सताया कि कई जो यदु थे, कई जो उसके परिवारजन थे, वो अलग अलग प्रकार के जो राज्य थे वहाँ पर उनमें भाग गए, जैसे कौरव, पांचाल, केकय इत्यादि। उन सबों में वो राज्य छोड़कर, कंस का राज्य छोड़कर दूसरे राज्यों में चले गए। लेकिन पीछे पीछे कुछ लोग जो थे, कुछ जो कंस की चाटुकारिता करते थे, उसके इशारों पर चलते थे, ऐसे कुछ लोग जो थे वहाँ रुक गए और कंस की नौकरी करने लगे, कंस की दास्ता करने लगे। <clears throat> और ऐसे ही वातावरण में अब हम देखते हैं कि आ, ऐसा कंस के दरबार में ये सब चल रहा है और ऐसे वातावरण में अब सातवें जो पुत्र हैं, छह पुत्रों के मारे जाने के बाद अब सातवें पुत्र अनंत देव बलराम जी, वो माता देवकी के गर्भ में वो प्रवेश करते हैं। <clears throat> तो यहाँ देखिए, ये चित्र में दिखाया गया है कि कैसे बलराम जी जो अनंत शेष हैं, वो माता देवकी के गर्भ में वहाँ प्रवेश करते हैं। तो कुछ आचार्यगण ऐसा भी बोलते हैं कि जैसे भगवान श्री कृष्ण चूँकि वो विष्णु जी हैं और विष्णु जी की शैया जो है वो अनंत शेष है तो भगवान श्री कृष्ण चूँकि अब वहाँ गर्भ में आने वाले थे तो उनके आने से पहले उनकी शैया वहाँ पर जो थी वो तैयार की जाने वाली थी और इसलिए बलराम जी जो है वो पहले आते हैं चूँकि वो अनंत शेष है। <clears throat> तो बलदेव ने माता देवकी के गर्भ में प्रवेश यहाँ पर किया। फिर भगवान ने अब यहाँ पर वे योग माया को आज्ञा देते हैं कि अब उन्हें क्या क्या करना चाहिए। तो बलदेव जी अब माता देवकी के गर्भ में प्रवेश कर चुके हैं और उधर भगवान योग माया जो भगवान की सेविका हैं योग माया को वे आज्ञा देते हैं, वो कहते हैं कि योग माया, तुम एक काम करो, तुम ब्रज में जाओ और संकर्षण जो है, जो माता देवकी के गर्भ में पहले ही वहाँ पर प्रकट हो चुके हैं, उन संकर्षण को, अनंत देव को, बलदेव को तुम वहाँ सर निकाल कर तुम गोकुल में रोहिणी के गर्भ में स्थानांतरित करो। अब ये रोहिणी कौन है? रोहिणी जी जो है, वो भी वसुदेव जी की दूसरी पत्नी है, जो गोकुल में ही नंद महाराज के घर में ही वहाँ पर साथ में उनके रहती हैं। तो भगवान ने कहा योग माया से कि बलदेव जी को, बलराम जी को देवकी जी के गर्भ से निकालकर तुम वहाँ पर रोहिणी जी के गर्भ में स्थानांतरित करो। और फिर मैं देवकी के पुत्र में रूप में प्रकट होऊँगा तो मुझे चूँकि वहाँ देवकी जी के गर्भ में रूप में, पुत्र के रूप में प्रकट होना है तो पहले तुम वहाँ स्थान को खाली करो, बलराम जी को रोहिणी जी के गर्भ में स्थानांतरित करो। मैं उस गर्भ में अब यहाँ प्रकट होऊँगा और तुम एक काम करो, तुम स्वयं यशोदा जी की पुत्री के रूप में प्रकट हो। गोकुल में ही नंद महाराज जी की जो पत्नी है यशोदा माई, उनकी पुत्री के रूप में तुम वहाँ प्रकट हो। तो फिर भगवान श्री कृष्ण योग माया जो दुर्गा देवी हैं वहाँ पर उनकी प्रशंसा करते हैं। उनके बारे में वो कहते हैं कि हे सर्व कल्याणी योग माया सामान्य लोग पशुओं की बलि करके विविध प्रकार से, विविध सामग्री से तुम्हारी भव्य पूजा करेंगे, क्योंकि तुम हरेक की भौतिक इच्छाओं को पूरा करने में सर्वोपरि हो। तो योग माया दुर्गा देवी और भगवान शंकर, ये आपस में पति पत्नी है। और जो ये भौतिक जगत है, इसको चलाने का कार्य वास्तव में भगवान की तरफ़ से योग माया, दुर्गा देवी और भगवान शंकर जो है वो करते हैं। तो इसी बात को यहाँ पर भगवान बता रहे हैं कि सामान्य लोग पशुओं की बलि करके विविध सामग्री से तुम्हारी भव्य पूजा करेंगे, क्योंकि तुम हर एक की भौतिक इच्छाएँ पूरी करने में सर्वोपरि हो। तो भौतिक इच्छाओं के लिए यदि किसी के पास जाना हो पूरा करने के लिए तो वो है योग माया, दुर्गा देवी। <clears throat> फिर आ, फिर वे कहते हैं कि आपका जो यश है वो फैलेगा, आप विभिन्न नामों से आपको जाना जाएगा और उन्होंने योग माया को, दुर्गा देवी को आशीर्वाद दिया कि आप दुर्गेति, भद्रकालीति, विजया, वैष्णविति च, कुमुदा चंडिका कृष्णा, माधवी कन्यकेति च, माया नारायणी शानी, शारदेत्य अंबिकेति च। इस प्रकार से यहाँ ग्यारहवें और बारहवें श्लोक में दुर्गा जी के कई कई नामों का यहाँ वर्णन करते हैं। भगवान कहते हैं कि आपको कई नामों से जाना जाएगा, जैसे दुर्गा, भद्रकाली, विजया, वैष्णवी, कुमुदा, चंडिका, कृष्णा, माधवी, कन्यका, माया, नारायणी, ईशानी, शारदा, अंबिका इत्यादि इत्यादि। और फिर कहते हैं कि देवकी के गर्भ से निकालकर रोहिणी के गर्भ में भेजे जाने के कारण रोहिणी के पुत्र का नाम संकर्षण भी कहलाएगा, क्योंकि आप उनका वहाँ से ट्रांसफ़र करेंगी एक जगह से दूसरी तरफ़। तो इसी कारण से चूँकि वो एक गर्भ से दूसरे गर्भ में स्थानांतरित किए जाते हैं, इसलिए उनका एक अन्य नाम भी होगा संकर्षण। और चूँकि वे बहुत बलशाली होंगे, उनका नाम बलदेव भी कहा जाएगा, बलभद्र भी कहलाएँगे और वे राम के नाम से भी जाने जाएँगे। तो ये यहाँ पर भगवान अब योग माया को बोल रहे हैं। तो ये तीनों नाम बलभद्र, राम और संकर्षण जो है, ये बलराम जी के नाम है, ये इनका उल्लेख यहाँ पर तेरहवें श्लोक में भागवतम में किया गया है। योग माया भगवान की आज्ञा का पालन करती हैं। जब योग माया देवकी के गर्भ से बालक को खींचकर माता रोहिणी के गर्भ में स्थानांतरित कर देती हैं, तब देवकी को लगता है और वहाँ पर उपस्थित समस्त सैनिकों को, कंस को भी ये लगता है कि वास्तव में शायद रोहिणी, ये देवकी का गर्भपात हो गया है। तो ये सोचने लगते हैं कि ये ऐसा क्या हो गया, अभी तो गर्भवती थी और अचानक ये जो गर्भ है वो कहाँ चला गया। तो उनको लगता है कि ये हाय देवकी का बच्चा चला गया, हाय देवकी का बच्चा चला गया। इस प्रकार से महल के जो सारे निवासी होते हैं वो ये विलाप करने लगते हैं। <clears throat> लेकिन वास्तव में योग माया ने बलराम जी को देवकी जी माता के गर्भ से स्थानांतरित करके उसे रोहिणी माता के गर्भ में पहुँचा दिया था।
अब भगवान के आने का समय हो गया है, भगवान अब प्रकट होने वाले हैं। तो सबसे पहले भगवान देखिए कैसे कैसे प्रकट होते हैं। सबसे पहले भगवान वासुदेव जी के आ, मन में प्रकट होते हैं। <clears throat> माफ कीजिए, यहाँ वासुदेव नहीं होना चाहिए, यहाँ वसुदेव होना चाहिए है? तो यहाँ सबसे पहले भगवान वसुदेव वसुदेव जी के मन में प्रकट होते हैं और जैसे ही भगवान वसुदेव के मन में प्रकट होते हैं तो <clears throat> तो वसुदेव जी जो हैं वो सूर्य के समान चमकीले हो जाते हैं। वसुदेव जी जो हैं वो सूर्य के समान चमकीले हो जाते हैं, वो चमकने लगते हैं। और फिर वसुदेव जी के मन से वे देवकी जी के मन में उनका स्थानांतरण होता है। तो पहले वसुदेव जी के मन में आए, उसके बाद देवकी के मन में वो स्थानांतरित होते हैं। और जैसे ही वो देवकी माता के मन में स्थानांतरित होते हैं, माता देवकी जो है बहुत सुंदर लगने लगती हैं, सुंदर लगने लगती हैं। उनका जो जो उनका जो स्वभाव होता है वो बड़ा हंसमुख हो जाता है और एकदम से दैदीप्यमान हो जाती हैं, बड़ा ही उनका उनका जो शरीर है बड़ा उज्जवल हो जाता है। तो इस प्रकार से वे हंसमुख दिखने लगती हैं, अति प्रसन्न लगने लगती हैं, भीतर से शुद्ध लगने लगती हैं, आलोकित हो जाती हैं। इस प्रकार से देवकी जी के अंदर ये चेंजेस आ जाते हैं। तो यहाँ पर एक बड़ा सुंदर श्लोक आता है कि सदेव की सर्व जगन निवास निवास भूता नितराम नरेजे, भोजेंद्र गेहे अग्निशिखे वरुद्धा, सरस्वती ज्ञान खले सथा सती। तो ये श्लोक जो है वो ये कह रहा है कि जो भगवान जो सारे जगत का निवास है, जिस भगवान के अंदर संपूर्ण जगत निवास करता है, वही भगवान अब इस देवकी माता के गर्भ में निवास करने के लिए यहाँ पर प्रकट हुए हैं। स देवकी सर्व जगन निवासा निवास भूता नितराम नरेजे। हाँ? और अब देवकी कैसी लग रही हैं? भोजेंद्र गेहे अग्नि शिखेव रुद्धा सरस्वती ज्ञान खले यथा सती। भोजेंद्र गेहे, भोजेंद्र, भोज मतलब भोज मतलब कंस जो था वो भोज वंश का था। भोजेंद्र मतलब कंस, गेहे, गेहे मतलब कारागार, भोजेंद्र गेहे मतलब कंस के कारागार में वो अब एक ऐसी अग्नि के समान प्रतीत हो रही हैं जिसे एक पात्र के अंदर ढक दिया गया हो। तो भगवान जो है वो अग्नि के समान है, दैदीप्यमान है, और चूंकि वो देवकी के गर्भ के अंदर हैं, बाहर प्रकट नहीं हो रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि वो कंस के कारागार में एक ऐसी अग्नि के समान है जिसे एक बर्तन के अंदर ढक दिया गया हो। और फिर दूसरी उपमा देते हैं कि वो एक ऐसे ज्ञान के समान है जो वास्तव में लोगों के हित के लिए है, लेकिन लोगों तक अब पहुंच नहीं पा रहा हो।
तो भगवान के आ, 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 प्रकट होने से पहले ये सुंदर श्लोक यहाँ पर है कि जो समस्त जगत का निवास है, अब वो वास्तव में देवकी के गर्भ के अंदर निवास कर रहे हैं। तो ये सब बातें हो रही हैं। गर्भ में भगवान के होने से जिस स्थान पर देवकी माता बंदी थी, वहाँ के सारे वातावरण जो था वो आलोकित हो गया। देवकी जी जो है वो प्रसन्न हो गई, शुद्ध हो गई, हसमुख दिखने लगी और उनको हसमुख देखकर, उनको प्रसन्नचित देखकर, उनको आलोकित देखकर कंस के मन में बड़ा आश्चर्य हो रहा है। वो समझ गया कि अब वास्तव में जो आठवीं संतान है, ये शायद देवकी के गर्भ के अंदर अब उत्पन्न हो गई है या अब ये प्रकट होने वाली है। तो विष्णु जो है वो देवकी के भीतर आ चुके हैं, इसी कारण से देवकी जो है वो इतना प्रसन्नचित नज़र आ रही है। तो वो अब सोचने लगता है कि वास्तव में क्या मैं इस देवकी का हत्या कर दूँ? लेकिन उसके दिमाग में जब ये भाव आता है तो उसके दिमाग में एक शुभ संकल्प भी उत्पन्न होता है। वो सोचने लगता है कि ये तो एक स्त्री है, मेरी बहन भी है, गर्भवती भी है, यदि मैं इसकी हत्या कर दूँगा तो मेरा ऐश्वर्य नष्ट होगा, मेरा यश, आयु निश्चित रूप से ये सब चीज़ें जो है वो नष्ट हो जाएँगी। मृत्यु के बाद भी मैं अंधे से अंधे नरक के अंदर जाऊँगा। तो उसने ऐसा करने से अपने आप को रोका। उसके दिमाग में कोई आ, ऐसा विचार आया जिससे सदविचार आया जिससे उसने अपने आप को ऐसा करने से रोका। और उसने यह निर्णय किया कि अब वो भगवान का प्रकट होने का, विष्णु जी के प्रकट होने का वो प्रतीक्षा करेगा। उसने इस प्रकार का निर्णय किया। लेकिन हमेशा वो अब भगवान के ही बारे में सोचता रहा। हर समय केवल अपने शत्रु भगवान विष्णु के बारे में ही वो सोचता रहा। तो यहाँ प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में लिखते हैं कि देखिए, हम भी भक्ति के अंदर चौबीसों घंटा भगवान का स्मरण करने का प्रयास करते हैं। इसे ही बोलते हैं कृष्ण भावना, इसे ही बोलते हैं कृष्णा कॉन्शियसनेस, कृष्ण चेतना। और कंस भी भगवान की चेतना को 24 घंटे अपने मन में बसाए हुए था। लेकिन प्रभुपाद जी यहाँ पर एक बात को हमें समझाने का प्रयास करते हैं। वो कहते हैं कंस की चेतना में और भक्त की चेतना में एक अंतर होता है। कंस की चेतना थी भगवान को शत्रु के रूप में समझता था, लेकिन भक्त जो है वो भगवान को शत्रु के रूप में नहीं, वो तो अपने भगवान को अपने स्वामी के रूप में, अपने अपने स्वामी के रूप में, परमात्मा के रूप में, अपने परम पिता के रूप में वो भक्त जो है वो देखता है। तो अनुकूल भक्त की जो दृष्टिकोण है वो अनुकूल होता है भगवान के, लेकिन असुर का जो दृष्टिकोण है भगवान को देखने के प्रति वो होता है प्रतिकूल। वह हर समय केवल अपने शत्रु भगवान के बारे में ही सोचता रहा। लो, तो आप देख सकते हैं कि कंस भी कृष्ण भावना भावित था, लेकिन प्रतिकूल तरीके से, और भक्त जो है वो भी कृष्ण भावना भावित बनने का प्रयास करते हैं, लेकिन अनुकूल दृष्टिकोण से। तो कंस का जो विचार है उसे भक्ति नहीं कहा जा सकता, लेकिन भक्त का जो विचार है, अनुकूल जो विचार है, उसे भक्ति कहा जाता है।
अब देवती, देवकी माता के गर्भ में जब भगवान श्री कृष्ण प्रकट होने वाले हैं या प्रकट हो चुके हैं तो वहाँ पर अनेक देवी देवता जो हैं वहाँ उपस्थित होते हैं और देवताओं द्वारा देव, गर्भ स्तुति भगवान की गर्भ के अंदर ही स्तुति करते हैं और उसको लेकर 25 श्लोक से लेकर बयालीसवें श्लोक तक अलग अलग प्रकार की स्तुतियाँ जो हैं वो देवी देवताओं की दी गई हैं। तो हम हर श्लोक को तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन कुछ दो तीन श्लोकों को हम देख सकते हैं। तो यहाँ छब्बीसवें श्लोक में देवतागण कहते हैं सत्यव्रतम सत्य परम त्रिसत्यम सत्यस्य योनिम निहितम च सत्ये, सत्यस्य सत्यम व्रत सत्य नेत्रम सत्यात्मकम त्वाम शरणम प्रपन्नः। हे प्रभु, आप सत्यव्रत हैं, आप अपने व्रत से कभी भी विचलित नहीं होते हैं। आप सत्य परम हैं, आप परम सत्य हैं मतलब हर वस्तु का, हर प्राणी का उद्गम, उसका स्रोत आप ही हैं। त्रिसत्यम सत्यस्य योनिम निहितम च सत्य, त्रिसत्यम सत्यस्य योनिम निहितम च सत्य, सृष्टि का पालन करना, उसकी सृष्टि करना और उसका संहार करना, तीनों अवस्थाओं में ही आप बने रहते हैं। आप त्रिसत्यम हैं। त्रिसत्यम मतलब हर समय भूतकाल में भविष्य काल में और वर्तमान काल में आप रहते हैं, आप कभी भी अलग नहीं होते हैं। इसी प्रकार से जब इस सृष्टि का सृजन होता है, इस सृष्टि का पालन होता है और इस सृष्टि का संहार होता है, इन तीनों अवस्थाओं में ही आप बने रहते हैं, आप कभी भी नहीं अलग होते हैं। सत्यस्य सत्यम मृतम नेत्र सत्य नेत्रम, केवल पूर्णतः सत्यशील ही आपकी कृपा को प्राप्त कर सकते हैं। सत्यात्मकम, सत्यात्मकम का मतलब यह है कि आप समस्त सृष्टि के जितने भी अवयव हैं, जितनी भी चीजें हैं, उनमें वास्तव में वो चीजें इसीलिए हैं क्योंकि आप उनके अंदर विराजमान हैं, आप ही उनके वास्तविक सत्य हैं, अतः आप अंतर्यामी कहलाते हैं। त्वाम शरणम प्रपन्ना, तो ऐसे आ, ऐसे परम सत्य की शरणम हम लेना चाहते हैं, कृपया हमारी रक्षा करें। फिर एक अन्य श्लोक वो बोलते हैं, त्वयंबुजाक्ष किल सत्वधाम्नि समाधिनावेशित चेतसैकै त्वत्पादपोतेन महत्कृतेन कुर्वन्ति गोवत्स पदम भवाब्धिम। तयम त्वयंबुजाक्ष अखिल सत्वधाम्नि, त्वय अंबुज, अंबुज मतलब कमल, अक्ष मतलब आंखें, हे कमल नयन प्रभु, आप ही अखिल सत्व धामनी, आप ही समस्त जगत का आदि कारण है। सत्व धामनी, सत्व मतलब जगत, आप ही अखिल जगत का कारण है। समाधिना वेशित चेतसैकै, आप पर अपना पूर्ण ध्यान एकाग्र कर, समाधि ना आवेशित, समाधि मतलब समाधि मतलब मन को पूरा एकाग्र करना, आवेशित मतलब पूरा ध्यान भगवान में लगाना, चेतस, चेतस मतलब मन, और एक है एक ध्यान है। तो जो व्यक्ति आपके चरण, आपके ऊपर अपना पूर्ण ध्यान एकाग्र करता है, और ऐसा करते हुए त्वत्पाद पोतेन महत्कृतेन, त्वत त्वत मतलब आपके पाद पाद मतलब चरण, पोत पोत मतलब नाव हाँ, आपके चरण कमलों की नाव पर सवार हो सकता है, है? और आपके चरण कमलों की नाव पर जब ऐसा व्यक्ति सवार हो जाता है तो कुरवंती गोवत्स पदम भवाब्धिम है तो जो ये भव सागर है जो इतना विशाल है वो गोवत्स गोवत्स मतलब वत्स बोलते हैं बछड़े को और बछड़े के गोवत्स पदम गोवत्स पदम मतलब बछड़े का खुर, बछड़े का जो खुर होता है वो बड़ा छोटा सा होता है। तो वो ये कह रहे हैं कि जब भगवान के चरण कमलों पर हम ध्यान करते हैं, भगवान पर हम ध्यान करते हैं, तो भगवान के चरण कमल जो हैं वो एक नाव के समान हो जाते हैं और ये नाव जो है वो बड़ी सरलता से हम पार कर लेते हैं, वैसे ही सरलता से कि जैसे कोई व्यक्ति जो कोई बछड़े का जो खुर होता है उसको उलांग जाता है। तो बछड़े का खुर कितना होता है? छोटा सा होता है। कोई भी व्यक्ति, छोटा सा बालक भी उसको बड़ी सरलता से उलांग सकता है। तो इस प्रकार से सुंदर सुंदर दृष्टांत देते हुए जो ये देवी देवता हैं, माता देवकी के गर्भ में जो भगवान अब प्रकट हुए हैं, उनकी स्तुति कर रहे हैं। फिर एक अन्य श्लोक में बोलते हैं, स्वयं समुत्तीर्य सुदस्तरम द्युम्न भवार्पणम भवार्णवम भीमं द्रभ्र सौहृदाः भवत्पदाम्भोरुहुनावमत्र ते निधाय यातः सदनुग्रहो भवान। आपके भक्तगण जो पतितात्माओं के प्रति मैत्री भाव रखते हैं, इस भव सागर को पार करने के लिए वे अपने पीछे वे नाव छोड़ जाते हैं जो आपके द्वारा स्वीकार की गई होती है, ताकि अन्य भी इस भव सागर को पार कर सकें। तो यहाँ बड़ा ही सुंदर श्लोक है। वो कहते हैं कि जो आपके परम भक्त होते हैं उनके पास एक नाव होती है, और ये नाव कैसी है? ये उन विधियों की नाव है, ये उन उन विधि विधानों की नाव है जिनका वो पालन करते हुए इस भव सागर को पार कर जाते हैं। तो ये जो विधि विधानों की नाव है, ये जो भक्त हैं, जो आपके परम भक्त हैं, आपकी कृपा से आप ये जो विधि विधान बनाते हैं, जो आपके परम भक्त ये जो विधि विधान बनाते हैं, आप उन विधि विधानों का अनुमोदन करते हैं, आप उन्हें स्वीकार करते हैं। और ये जो आपके परम भक्त हैं, ये नाव खुद तो वो चले जाते हैं भवसागर को पार करके, लेकिन ये जो नाव है विधियों की, ये हमारे लिए छोड़ जाते हैं ताकि हम भी इस भवसागर को पार कर सकें। तो हे प्रभु, आप इतने दयालु हैं कि आप इन विधियों को आप वहां पर स्वीकृति देते हैं, आप उनको हमारे लिए इस भवसागर को पार करने के लिए अवेलेबल कराते हैं। <clears throat> फिर कहते हैं, शृण्वन् गृणन् संस्मरंश्च चिन्तयन् नामानि रूपाणि च मंगलानि ते क्रियासु सत् यस्तच्चरणारविन्दे विंदयो राविष्ट चेता न भवाय कल्पते। फिर केवल आपके भक्त ही भगवान कृष्ण को समझ सकते हैं। तो श्रवण, कीर्तन, स्मरण, चिंतन आपके दिव्य एवं शुभ नाम रूप का जिनकी चेतना सदैव आपके चरण कमलों में लीन रहती है, वे भौतिक पद पर स्थित नहीं होते हैं। तो इस प्रकार से अलग अलग प्रकार की स्तुतियों से जो देवी देवता हैं, माता देवकी के गर्भ में जो श्री कृष्ण थे, उनकी स्तुतियाँ करते हैं। <clears throat> अब भगवान श्री कृष्ण के शुभागमन का समय आ जाता है कि जब वो इस भौतिक जगत में प्रकट होने वाले हैं। तो जब भौतिक जगत में वो प्रकट होने वाले होते हैं तो वातावरण जो है वो उसी प्रकार से बदलने लगता है। ब्रह्मांड सतोगुणी हो जाता है, सौंदर्य और शांति से युक्त हो जाता है। रोहिणी नक्षत्र में वो प्रकट होते हैं। सूर्य चंद्रमा जो है वो जितने भी होते हैं वो अत्यंत शांत हो जाते हैं। सभी दिशाओं में सुहावनी हवा वायु बहने लगती है। बिना बादल के आकाश में टिमटिमाते तारे नज़र आने लगते हैं। पृथ्वी पर हर जगह मंगलमय प्रतीत होने लगता है। नदियाँ जो है वो निर्मल जल से प्रवाहित होने लगती हैं। पेड़ पौधे फूलों से लद जाते हैं। कोयल और भौरे मधुर गुंजन करने लगते हैं। निर्मल सुगंधित वायु बहने लगती है। तो इस प्रकार से श्रीमद् भागवतम में प्रथम पाँच श्लोकों में तीसरे अध्याय के बड़ा ही विशद वर्णन है कि जब भगवान आने वाले होते हैं तो किस प्रकार से समस्त वातावरण जो है वो परिवर्तित हो जाता है। <clears throat> और जब भगवान प्रकट हो जाते हैं, अब भगवान श्री कृष्ण कारागार में प्रकट हो जाते हैं और जैसे ही भगवान प्रकट होते हैं तो समस्त देवी देवता जो हैं और मुनिगण जो हैं और बादलों का हर्ष होता है। तो मुमुर्च, मुमु, मुमुचुर मुनयो देवा सुमनांसी मुदान्विता, मंदम मंदम जलाधरा जगर्जूर अनुसागरम। निशिथे तम उद्भूते जायमाने जनार्दने देवक्याम देवी रूपिण्याम विष्णु सर्व गुहाशया। आवैरासीद यथा प्राच्यम दिशिंदु रिव पुष्कला। तो बड़ा ही सुंदर श्लोक है जिसमें बताया गया है, मुमुचुर मुनयो देवा, जो देवी देवता हैं वो प्रचुर मात्रा में पुष्पों की वर्षा करने लगते हैं। सुमन सुमन मतलब पुष्प। मुदान्विता, बड़े ही प्रसन्न है। मंदम मंदम जलाधरा, जगरजुर अनुसागरम। जलधर बोलते हैं बादल को। तो बादल इस प्रकार से मंद मंद ध्वनि करते हैं जैसे कि सागर की लहरें उत्पन्न हो रही हैं। निशिथे तम उद्भूते जायमाने जनार्दने। तो जब बिल्कुल अंधकार होता है, निशिते तम उद्भूते जायमाने जनार्दने, तो ऐसे वातावरण में जनार्दन, हे कृष्ण, हे गोविंद, आप प्रकट होते हैं। देवक्याम देवी रूपिण्याम विष्णु सर्व गुहाशया। तो देवकी के गर्भ से देव रूप में हे विष्णु, आप जो सबके हृदय में विराजमान हैं, सर्व गुहाशया, आप प्रकट होते हैं। और आप जब प्रकट होते हैं तो बिल्कुल ऐसा ही लगता है कि जैसे गहन अंधकार में पूर्ण चंद्रमा उदय हुआ हो।
तो दिशि इंदु रिवा, दिशि इंदुर इव पुष्कलः। इंदु बोलते हैं पूर्ण, जो चंद्रमा, पूर्ण चंद्रमा होता है उसको इंदु बोलते हैं। तो आप पूर्ण चंद्रमा के समान इस अंधकार में, गहन अंधकार में आपका यहाँ पर प्रकट प्रकट होते हैं। तो जैसे ही अब वसुदेव जी भगवान को देखते हैं पुत्र के रूप में, उनकी आँखें आश्चर्य से फट जाती हैं। मन ही मन ब्राह्मणों को वे दस हज़ार गौएँ दान कर देते हैं। तो चूँकि वसुदेव जी इस समय कारागार में हैं, उनके पास वास्तव में इस प्रकार का साधन उपलब्ध नहीं है कि वो कुछ दान दे सकें, लेकिन मन ही मन, मानस पूजा इसको बोलते हैं कि मन ही मन वे ब्राह्मणों को दस हज़ार गौएँ दान कर देते हैं। और वसुदेव जी अलग अलग प्रार्थनाएँ करते हैं, आप भौतिक जगत के परम पुरुष हैं, आप वास्तव में सृष्टि के भीतर भी हैं और सृष्टि से अलग भी हैं। देखिए भगवत Gita में भी हम इस प्रकार के वक्तव्य पढ़ चुके हैं। आपने कभी भी वास्तव में देवकी के गर्भ में प्रवेश नहीं किया, आप वहाँ पहले ही उपस्थित थे, क्योंकि आप तो हर प्राणी के हृदय में उपस्थित रहते हैं, तो आपने वास्तव में गर्भ में कभी भी प्रकट नहीं हुए, आप तो पहले ही देवकी के मन में उपस्थित थे और सिर्फ़ आप तो गर्भ में, मन से गर्भ में वहाँ पर पहुँच गए। प्रकृति के तीनों गुण आपके नियंत्रण में, भगवत Gita में भी बोलते हैं मयाध्यक्षेन प्रकृति, इस प्रकार से भगवत Gita में भी ये श्लोक आता है। <clears throat> आप विभिन्न रूपों और रंगों को ग्रहण करते हैं, आपकी जगत की रक्षा हेतु मेरे घर में प्रकट हुए हैं। तो वसुदेव जी ये समझते हैं कि भगवान के प्रकट होने का कारण क्या है। और फिर देखिए यहाँ पर तेरहवें से लेके इक्कीसवें श्लोक में वसुदेव जी बड़े ही ऐश्वर्य भाव में भगवान की यहाँ पर प्रार्थना कर रहे हैं और कह रहे हैं कि आप वास्तव में परम पुरुष हैं, आपको किसी से भय की, आप सबकी पूरे जगत की रक्षा करने के लिए वास्तव में आए हैं। लेकिन तुरंत बाईसवें श्लोक में जो उनके भीतर जो पिता का वात्सल्य है वो प्रकट होता है। अब वो जो भगवान पूरे जगत की रक्षा करने के लिए आए हैं, उनकी रक्षा के लिए जो वसुदेव जी हैं वो चिंतित हो जाते हैं। कहते हैं आप वास्तव में देखिए असभ्य कंस तुरंत आ जाएगा आपको मारने के लिए। तो इस प्रकार से वो अपना यहाँ पर भय प्रस्तुत करते हैं। देवकी माता भी यहाँ पर प्रार्थनाएँ करती हैं, वे भी कुछ इसी प्रकार बोलती हैं कि आप सर्व कारण कारणम हैं, समस्त वस्तुएँ आप ही से आती हैं, विश्व का संहार होने पर भी आप बने रहते हैं, काल भी आपके नियंत्रण में कार्य करता है, मृत्यु भी आपसे भयभीत रहती है। अब यहाँ कह रहे हैं मृत्यु भी आपसे भयभीत रहती है, तो वही बात माता देवकी के साथ भी होती है। आप कंस के विकराल भय से हमें बचाइए, मैं आपके लिए चिंतित हूँ। तो यहाँ देवकी जी भी एक प्रकार से पहले तो कहती हैं मृत्यु भी आपसे भयभीत रहती हैं, फिर वे कहती हैं माता के रूप में कि मैं आपके लिए चिंतित हूँ, आप अपने इस अलौकिक रूप को छिपा लीजिए, संहार के समय सब आपके शरीर में रहता है, किंतु इस समय आप मेरे शरीर में हैं। तो इस प्रकार से माता देवकी भी बड़े ही सुंदर श्लोकों के साथ, बड़े ही सुंदर शब्दों के साथ भगवान श्री कृष्ण की यहाँ पर स्तुति करती हैं, प्रार्थना करती हैं। भगवान अब वसुदेव जी को और देवकी जी को बोलना आरंभ करते हैं। उन्हें बताते हैं कि पूर्व जन्म में आप पृश्नि और सुतपा थे। आपने बारह हर, बारह हज़ार वर्ष तक मेरी तपस्या की, ये चाहने के लिए कि आपको मेरे जैसा पुत्र प्राप्त हो। और पृश्नि गर्भ के रूप में मैं आपके पुत्र के रूप में प्रकट हुआ। कश्यप और अदिति से भी, लेकिन पहले के जन्म में आप पृश्नि और सुतपा थे, लेकिन उससे पहले आप कश्यप और अदिति थे और उससे आपने उपेंद्र के रूप में मुझे प्राप्त किया और उपेंद्र ये वही थे जो वामन देव के नाम से उत्पन्न हुए। अब तीसरी बार मैं आपके पुत्र के रूप में यहाँ मैं प्रकट हो रहा हूँ और विष्णु रूप में जो मैं आपके सामने प्रकट हो रहा हूँ, वास्तव में मैं आपका पूर्व जन्म का स्मरण आपको कराने के लिए ऐसा कर रहा हूँ, क्योंकि आपको ये यकीन हो जाए कि वास्तव में मैं ही भगवान हूँ, है? और आप अंततोगत्वा सर्व सिद्धि प्राप्त करेंगे और मुझे प्राप्त करेंगे और मुझ तक पहुँच जाएँगे। तो इस प्रकार से भगवान वसुदेव जो है वो देवकी जी को और वसुदेव जी को और देवकी जी को उत्तर देते हैं। फिर हम देखते हैं कि कैसे घटनाक्रम एकदम से बदलता है। भगवान वसुदेव जी से आग्रह करते हैं कि वो उन्हें ले जाएँ और गोकुल में यशोदा जी के यहाँ एक पुत्री का जन्म हुआ है, उससे वो उनको बदल लें। <clears throat> और तुरंत ही भगवान की माया के कारण, भगवान की शक्ति के कारण तुरंत ही कारागार में जो बेड़ियाँ होती हैं उनकी खुल जाती हैं, द्वार खुल जाते हैं, वहाँ पर जो सैनिक हैं वो नींद में सो जाते हैं और तुरंत ही शेषनाग द्वार से ही, वहाँ जेल से ही उनके ऊपर उपस्थित हो जाते हैं उनकी रक्षा करने के लिए। और ऐसे में वसुदेव जी भगवान श्री कृष्ण को लेकर वहाँ पर कारागार से निकलते हैं। रास्ते में, मार्ग में यमुना देवी आती हैं और यमुना देवी उन्हें वैसे ही मार्ग दे देती हैं जैसे कि उन्होंने भगवान श्री राम को कई कई हज़ार वर्ष पूर्व जब वो लंका पर चढ़ाई करने के लिए, माता सीता की रक्षा करने के लिए जाते हैं तो उनको वो मार्ग दे देती हैं। तो इसी तरह से यमुना देवी भी उनको मार्ग देती हैं। वसुदेव जी तुरंत गोकुल में पहुँचते हैं और वहाँ पर देखते हैं कि समस्त जो ग्वाल वाल हैं वो सो चुके हैं। यशोदा जी भी गर्भ गर्भ उत्पन्न करने के बाद, बालक को बालक को जन्म देने के बाद वो तुरंत सो जाती हैं। उन्हें पता ही नहीं होता है कि उनको पुत्र हुआ है या पुत्री हुई है। और ऐसी परिस्थिति में वसुदेव जी वहाँ पर बालिका को अपने बालक से बदल लेते हैं और अपने हाथ, अपने साथ बालिका को पुनः लेकर वहाँ पर कारागार में उपस्थित हो जाते हैं और पुनः ही हर स्थिति जो है वैसी की वैसी बन जाती है, उनकी बेड़ियाँ लग जाती हैं, द्वार बंद हो जाते हैं, इत्यादि इत्यादि।
तो इस तरह से आपने देखा कि कैसे पहले, दूसरे और तीसरे स्कंद में <clears throat> भगवान श्री कृष्ण के जन्म की व्याख्या यहाँ पर बड़ा ही विशद वर्णन श्रीमद् भागवतम में किया गया है। और Janmashtami की इस पूर्व संध्या पर इस वर्णन को कहने में मुझे वास्तव में बड़ा ही रोमांच हुआ, बड़ा ही आनंद हुआ। आशा है आपको भी इसी प्रकार का आनंद प्राप्त हुआ होगा। तो इसी के साथ हम आज की इस कथा को यहीं विश्राम देते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। कोई आपका प्रश्न है कथा से संबंधित तो आप पूछ सकते हैं। आ, मैं करतार प्रभु जी को आमंत्रण करूँ आमंत्रित करूँगा। कल कथा में उनका प्रश्न मैं पूछ नहीं पाया था। आप कुछ पूछना चाहते हैं तो प्रभु जी पूछ लीजिए please.
Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna.
Hare Krishna.
Thank you Guru ji बस वो अभी इतना आपने आनंद दे दिया है, ऐसा वर्तित होता है कि सब कुछ उसी के अनुकूल मन में सब कुछ विचार अनुकूल ही चल रहे हैं। तो इसलिए कुछ प्रतिकूल की भावना ही नहीं है, चांस ही नहीं है। और इस वक्त मैं उस स्थिति में हूँ कि पता नहीं कहाँ पर हूँ तो इसलिए कुछ याद नहीं आ रहा।
जी।